Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। Environment के करंट अफेयर्स के रिवीजन का ये हमारा आठवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम अप्रैल महीने के Environment के करंट अफेयर्स को रिवाइज करेंगे। इस सेशन का फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल
वो ग्लोबल विंड रिपोर्ट 2021 के बारे में है। 2020 ये एक ऐसा साल रहा जहां पर ग्लोबल विंड पावर के इंडस्ट्री में काफ़ी बढ़िया काम हुआ है। डिस्पाइट कोविड नाइन्टीन आया था, कई सारी इंडस्ट्रीज निगेटिवली इम्पैक्ट हुई हैं, लेकिन विंड पावर जनरेशन में ग्रोथ देखने को मिली है। दुनिया के ओवरऑल शेयर को हम बढ़ता हुआ देख सकते हैं, लेकिन India अच्छा तो कर रहा है, बहुत अच्छा फिर भी नहीं कर पा रहा है, हम और बेहतर कर सकते हैं। तो इस रिपोर्ट को रिलीज किसने किया? इस रिपोर्ट को रिलीज किया गया है ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल के द्वारा। ग्लोबल विंड रिपोर्ट हाईलाइट करता है विंड पावर के रोल को। ये एक रास्ता तैयार करता है कि हम नेट जीरो इमिशन तक पहुंच सकें। 2050 का टारगेट रखा गया है नेट जीरो एमिशन के लिए। इसमें होगा ये कि जितना एमिशन हम कर रहे हैं वेरियस इंडस्ट्रीज के थ्रू थ्रू उसमें उसे काउंटर करने के लिए हम कुछ काउंटर मेजर्स ऐसे लें कि हम एमिशन को सिक्वेस्ट्रेट कर लें। लाइक कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन की, सोखने की कई सारी तकनीकियां होती हैं, हम उनका इस्तेमाल करें। हम जितना एमिशन कर रहे हैं उतना ही उसे हम कम कर दें, काउंटर कर दें, तो जो नेट निकले वो जीरो निकल जाए। मतलब ना हमने एमिशन किया और ना ही हमने एक्स्ट्रा जो कार्बन है उसे सोखने का प्रयास किया, ठीक है। तो हम नेट जीरो पे जाने की कोशिश करेंगे। की फाइंडिंग्स रिपोर्ट की क्या है? वर्ल्ड की जो कैपेसिटी है विंड पावर से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने की, वो 2020 में 53% तक बढ़ी है। टोटल 93 गीगावाट की जो कैपेसिटी है वो 2020 में इंस्टॉल की गई। करंट जो ग्लोबल विंड एनर्जी कैपेसिटी है वो 743 गीगावाट की है, पूरी दुनिया की हम बात कर रहे हैं। इसमें 75% जो नए इंस्टॉलेशंस 2020 में देखने को मिले हैं वो चाइना और यूएसए से देखने को मिले हैं। मतलब इन लोगों ने सबसे बढ़िया काम किया है। India की बात करें तो India की जो विंड पावर से इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने की जो कैपेसिटी है वो हाल के सालों में काफ़ी बढ़ी है। फरवरी 2021 तक India की जो total installed wind power capacity है वो 38 गीगावाट की है। इस लिहाज से दुनिया में चौथा सबसे बड़ा इंस्टॉल्ड विंड पावर India के पास है। India की ग्रोथ अच्छी है, बट हम और बेहतर कर सकते हैं, जैसा कि हमने शुरुआत में बात की। ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल की बात करें तो इसे 2005 में स्टैब्लिश किया गया था। It is a kind of representative forum, जहां पर दुनिया भर के जो विंड एनर्जी सेक्टर की अलग-अलग एंटिटीज हैं वो इंटरनेशनल लेवल पे यहाँ पर आ सकती हैं और इनिशिएटिव्स लिए जा सकते हैं। उद्देश्य ये है कि विंड पावर को एक लीडिंग एनर्जी सोर्स के रूप में स्टैब्लिश किया जाए।
ताकि इसके इकोनॉमिक बेनिफिट्स मिलें और हम एक सब्सटेंशियल इन्वायरमेंटल और इकोनॉमिक बेनिफिट अवेल कर सकें। हेडक्वार्टर बेल्जियम के ब्रुसेल्स में है। हमारा next article Amboli biodiversity heritage site के बारे में है। महाराष्ट्र की सरकार ने अभी आम्बोली, जो कि वेस्टर्न घाट के सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्ट में है, उसे एक बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट डिक्लेयर कर दिया है। वहां पर कुछ समय पहले रेयर फ्रेश वाटर फिश मिली थी, जिसका नाम चिस्तूरा हिरण्यकेशी रखा गया था। अभी उसे बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट डिक्लेयर कर दिया गया है। बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट जो है वो स्टेट गवर्नमेंट नोटिफाई कर सकती है लोकल गवर्निंग बॉडीज के कंसल्टेशन के साथ। यह अधिकार उनको बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट ऑफ 2002 के सेक्शन 37 से मिलता है। जो चिस्तूरा हिरण्यकेशी है, ये एक सब स्पीसीज है चिस्तूरा की। हिरण्यकेशी रिवर है आम्बोले विलेज में, उसी के नाम पर इसका नाम रखा गया है। ये एक छोटी सी कलरफुल फिश होती है जो कि वाटर और स्ट्रीम्स में पाई जाती है जहां पर ऑक्सीजन अच्छी मात्रा में हो। हमारा next article Pong dam wildlife sanctuary के बारे में है। अभी हाल ही में 27 माइग्रेटरी बर्ड्स को मरा हुआ पाया गया। कॉज एवियन इन्फ्लुएंजा था हिमाचल प्रदेश की पोंग डैम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। बात करते हैं, 1975 में पोंग डैम बनाया गया बियास नदी के ऊपर। उसके बाद उसके पीछे एक बड़ा सा रिजर्वायर तैयार हो गया, जैसा कि लगभग हर डैम के पीछे आपको देखने को मिलता ही है। और उस रिजर्वायर के आसपास फ्लोरा और फौना फ्लरिश होने लगे। तो 1983 में इसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी डिक्लेयर कर दिया गया। लोकेशन आपको हिमाचल प्रदेश में मिलेगी। इसे पोंग डैम रिजर्वायर या पोंग डैम लेक के नाम से भी पुकारा जाता है। जो पानी इसमें आता है वो ब्यास नदी से आता है। मैप में लोकेशन देखना चाहें तो देखिए ये हिमाचल प्रदेश है और यहाँ पर आपको पोंग डैम मिलेगा। थोड़ा बड़े मैप में देखना चाहें तो देखिए ये हिमाचल प्रदेश है, यहाँ पर ये ब्यास रिवर है और यहीं पर पोंग डैम और पोंग रिजर्वायर है। तो लोकेशन आपने मैप में देख ली। 1994 में गवर्नमेंट ऑफ India ने इसे wetland of national importance declare किया और 2002 में इसे रामसार साइट डिक्लेयर कर दिया गया। वेजिटेशन की बात करें तो ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट आपको यहाँ पे मिल जाएंगे और कई सारे वाइल्ड लाइफ एनिमल्स का घर है ये। फौना की बात करें तो 220 स्पीसीज आपको बर्ड्स की मिलेंगी, 54 फैमिलीज से जो बिलोंग करती हैं। हिंदुकुश हिमालय से लेकर साइबेरिया तक कई सारी माइग्रेटरी बर्ड्स जो हैं वो विंटर के समय में इस जगह पर आना पसंद करती हैं। हमारा next article Jammu and Kashmir की लेक्स के बारे में है। श्रीनगर की डल लेक के साथ साथ 5 और लेक्स को प्रोटेक्टेड वेटलैंड डिक्लेयर करने का प्लान बनाया गया है। बाकी की 5 कौन सी हैं? Wular lake, Nigeen lake, Sanasar lake, Manasbal lake और पुरमंडल लेक, जिसे कई बार छोटा काशी भी कहा जाता है। डिसीजन को अभी Jammu and Kashmir wetland authority, जिसको चेयर कर रहे थे चीफ सेक्रेटरी, उनकी मीटिंग के दौरान लिया गया है। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट डिजिटल इन्वेंट्री तैयार करेगा, डॉक्यूमेंटेशन करेगा, जियो स्पेशल डेटाबेस तैयार करेगा वेटलैंड का, मतलब क्या उनकी एग्जैक्ट लोकेशन है। उसके बाद वो अपनी रिकमेंडेशन देंगे। बात करते हैं लेक्स के बारे में। डल लेक श्रीनगर में आपको मिलेगा, अर्बन लेक है, और Jammu and Kashmir union territory में दूसरी सबसे बड़ी लेक है। इसे lake of flowers, jewel in the crown of Kashmir या श्रीनगर जेवल कई सारे नामों से पुकारा जाता है। ये कमर्शियल ऑपरेशंस का भी एक सोर्स है, like fishing, water plant harvesting यहाँ पर किया जाता है। जो इसमें पानी आता है वो झेलम नदी से आता है, ठीक है। दूसरी है वुलर लेक। ये एशिया की कुछ बड़ी फ्रेश वाटर लेक्स में से एक है, जम्मू एंड कश्मीर में ही मिलेगी। ये टेक्टोनिक एक्टिविटीज़ की वजह से बनी थी और झेलम नदी का पानी यहाँ पर भी आता है। पुराने समय में, एंशिएंट टाइम्स में इसे महापद्मसर के नाम से पुकारा गया है। लेक जो India के 42 इंडियन वेटलैंड्स हैं रामसर साइट के, उनमें भी है। निगीन लेक, ये मिडली यूट्रॉफिक लेक है। यूट्रॉफिक लेक मतलब अच्छी कंडीशन में नहीं है, जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी है। जम्मू एंड कश्मीर के श्रीनगर में आपको मिलेगी। इसे कई बार डल लेक का ही हिस्सा माना जाता है। एक नैरो स्ट्रेट है जिसे डल गेट कहते हैं, उसके जरिए निगीन लेक डल लेक से जुड़ती है।
जो बात करता है महेंद्रगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में। महेंद्रगिरी बायोस्फीयर रिजर्व असल में उड़ीसा में है और उड़ीसा में ऑलरेडी एक बायोस्फीयर रिजर्व है, तो वहाँ दूसरे बायोस्फीयर रिजर्व की बात चल रही है महेंद्रगिरी के पास, जो कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी है। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ हैं कि ये जो एरिया है जिसकी बात की जा रही है वो लगभग किन डिस्ट्रिक्ट्स में है, तो गजपति और गंजम डिस्ट्रिक्ट में है, जो कि ईस्टर्न घाट के पास है। और ये जो रीजन है वो एक तरह का ट्रांजिशन जोन बनाता है हिमालयन रीजन और सदर्न India के बीच में। यानी ट्रांजिशन जोन क्या होता है कि एक तो जैसे कोई हिमालय का पर्वत है, ठीक है, यहाँ मान लीजिए पर्वत श्रृंखला है, इस, इस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फ्लोरा एंड फौना है, कुछ ऐसे हिमालयन लेपर्ड हैं या फिर क्लाउडेड लेपर्ड रह रहे हैं जो हिमालयन इलाकों में पाए जाते हैं। फिर एक थोड़ा सा ट्रांजिशन जोन है जहाँ पर प्लेन्स तो नहीं है या उस तरह का जीवन तो नहीं है जैसा शहरी या ग्रामीण होता है हमारे इलाकों में, पर जंगल थोड़े घटे हैं, थोड़ी सी जो डाइवर्सिटी है वो कम है, उसके बाद नॉर्मल इलाके स्टार्ट होते हैं। ये जो बीच का इलाका, इलाका है इसे ट्रांजिशन जोन कहा जाता है। तो अगर आप कभी बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में पढ़ें तो वहाँ आपको बिल्कुल सेंटर में होता है कोर एरिया, जो यहाँ आपको दिख रहा है कोर एरिया, जहाँ पर आपके जो जिन स्पीसीज़ को या जिन जानवरों को जिन एरियाज़ को प्रोटेक्ट करना होता है वो होते हैं। उसके बाद बफर एरियाज़ होते हैं और तब जाके ट्रांजिशन एरियाज़ होते हैं। तो क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं कहाँ पर लोग रह सकते हैं, मतलब कहाँ तक रहने की परमिशन होती है। तो कोर एरिया में कोई नहीं रह सकता, वहाँ पे अक्सर आपको रोड्स की भी परमिशन बड़ी मुश्किल से मिलती है, लेकिन ट्रांजिशन और बफर एरिया में वो बनाया जा सकता है। तो ये क्लैरिटी आपको Environment में ज़रूर मिल जाएगी। तो ये बात हो गई किसकी, महेंद्रगिरी बायोस्फीयर रिजर्व की। तो महेंद्रगिरी बायोस्फीयर रिजर्व बनाने की बात कहाँ चल रही है, ओडिशा में, किन डिस्ट्रिक्ट में, ये हमने पढ़ा। इस एरिया की और इंपॉर्टेंस है क्योंकि यहाँ पर एक मंदिर भी है, इसको रामायण सर्किट से भी जोड़ा गया और यहाँ एक रिवर भी बहती है। तो ऑलरेडी इस एरिया में रामायण सर्किट है जो कि महेंद्रगिरी में जोड़ा जा चुका है। रामायण सर्किट क्यों जोड़ा गया है यहाँ, क्योंकि यहाँ कई सारे मंदिर हैं इससे रिलेटेड, और इसके अलावा महाभारत से भी काफ़ी संबंध रहा है इस एरिया का, जहाँ पे कई मंदिर हैं, कुंती, युधिष्ठिर वगैरह वगैरह के। और यहाँ वाटर स्ट्रीम और एक रिवर की का उद्गम है, जिस रिवर का नाम है महेंद्र तनय, महेंद्र तनय रिवर यहाँ से बहती है और यहीं पर महेंद्र तनय टेम्पल भी है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है इलाका। और ये जो हिल कॉम्प्लेक्स है इसमें साल फॉरेस्ट है, मिक्स फॉरेस्ट है, ग्रासलैंड्स हैं और स्क्रब्स भी पाए जाते हैं। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट ट्राइब मिलती है जो कि है सौरा ट्राइब। ये वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप का पार्ट है। और इसके अलावा कांधा ट्राइब भी यहाँ मिलती है। और सौरा कांधा ट्राइब कहाँ मिलती है? महेंद्रगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में। तो इंपॉर्टेंट है, आप इसको जहाँ अपने शॉर्ट नोट्स बनाते हैं वहाँ ऐड जरूर करें कौन सी ट्राइब्स यहाँ मिल रही है, कौन कौन से मंदिर हैं, क्योंकि काफ़ी न्यूज़ में रहने वाला है ये पॉइंट अगर इसको बायोस्फीयर रिजर्व का परमिट मिलता है तो। तो ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट जो उड़ीसा का फ्लोरा है वो यहाँ प्राप्त होता है। इसमें से कई सारे जो स्पीसीज़ हैं वो मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ के अराउंड फोर्टी वन और थ्रेटेंड मेडिसिनल प्लांट्स उड़ीसा के इस इस रीजन में मिलते हैं, राइट। अगला पॉइंट आ गया कि इसमें एलिफेंट काफ़ी मात्रा में India के मिलते हैं जो महेंद्रगिरी में मिलते हैं। इसके अलावा टाइगर, लेपर्ड, हैना वगैरह वगैरह आपको यहाँ मिलते हैं। एक सौ पैंसठ स्पीसीज ऑफ बर्ड, तेईस स्पीसीज ऑफ स्नेक्स, ये सब यहाँ पाए जाते हैं। पर एक और चीज़ जो इंपॉर्टेंट है, जब हम देख रहे हैं कि बायोस्फीयर रिजर्व की बात चल रही है तो बायोस्फीयर रिजर्व असल में होते क्या हैं? तो बायोस्फीयर रिजर्व असल में यूएन द्वारा डेजिग्नेट किया जाता है। यूएन की एजेंसी है यूनेस्को, वो डेजिग्नेट करती है। किस लिए? क्योंकि अगर किसी जगह में विशेष प्राकृतिक या सांस्कृतिक लैंडस्केप होता है कोई, जहाँ पर कई सारी ऐसी महत्वपूर्ण चीज़ें होती हैं, उनको आप बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर कर सकते हैं। तो बायोस्फीयर रिजर्व का काम क्या होता है? बायोस्फीयर रिजर्व फॉर्म किया जाता है ताकि कहीं पर जो नेचुरल डेवलपमेंट किसी जगह की हो रही है कि वहाँ रोड बन रहे हैं, सड़कें बन रही है, तो वो जो एक इकोनॉमिक सोशल डेवलपमेंट होती है वो डेवलपमेंट ऐसा ना करे कि वहाँ की जो कल्चरल वैल्यू है उसी को ख़त्म कर दे। तो एक बैलेंस बनाने के लिए कि नेचर को भी प्रिजर्व करेंगे, सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट का भी ध्यान रखेंगे, उसमें बैलेंस बनाने का काम करती है। जब आप किसी को बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा देते हैं तो वहाँ प्रिजर्वेशन इंपॉर्टेंट हो जाती है, नहीं तो प्रिजर्वेशन खो जाती है चीज़ों की, नहीं हो पाती। तो बायोस्फीयर रिजर्व का जो कॉन्सेप्ट है ये लॉन्च किया गया था 1971 में यूनेस्को की man and biosphere reserve programme के अंतर्गत। और जो क्राइटेरिया है कि कैसे किसी चीज़ को एक बायोस्फीयर रिजर्व माना जा सकता है, तो उसके लिए ये आपके क्राइटेरियाज हैं कि जो साइट है उसके अंदर खास बात है कि वो साइट प्रोटेक्टेड होनी चाहिए और नेचर कंजर्वेशन का एक कोर एरिया होना चाहिए। जैसे हमने पढ़ा कि कोर एरिया क्या होता है, जो बिल्कुल सेंटर पीस होता है जहाँ पर आपकी कंजर्वेशन ज़्यादा की जा सकती है। और ये एक बायोजियोग्राफिक यूनिट होना चाहिए और इसमें वायबल पॉपुलेशन भी होनी चाहिए कई लेवल्स पे। अगर किसी जगह पॉपुलेशन है ही नहीं तो आप उसको क्यों फिर बायोस्फीयर रिजर्व बनाएंगे। और इसके अलावा लोकल कम्युनिटीज़ का इन्वॉल्वमेंट होता है इसमें और उनकी नॉलेज का भी इस्तेमाल इसकी प्रिजर्वेशन में किया जाता है। और जो ट्रेडिशनल ट्राइबल या रूरल मोड्स ऑफ लिविंग होते हैं उनके उनका उस एरिया को भी आप एक रिजर्व के रूप में बना सकते हैं। अगर कहीं पर ऐसी कोई चीज़ का ट्रेडिशन का फॉलो किया जाता है जो विशेष है, अब एग्जाम्पल के रूप में अगर मेघालय के हम देखें जो वहाँ रूट ब्रिज होते हैं, इस तरह की चीज़ें अगर कहीं पर हैं तो उनको भी इस तरह की बायोस्फीयर रिजर्व्स के लिए ट्राई किया जा सकता है। तो ये कहानी है किस चीज़ की, व्हाट आर बायोस्फीयर रिजर्व्स, कौन से की बात चल रही है, कहाँ वो सिचुएटेड है, क्यों, क्या इंपॉर्टेंट उस लोकेशन की, हमने सब कवर किया। एक बार देखते हैं इंपॉर्टेंट बायोस्फीयर रिजर्व्स India में कौन कौन से हैं। तो आपको दिख रहे हैं यहाँ कोल डेजर्ट है, नंदा देवी है, कई सारे बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं। ये आपको याद रहना चाहिए कि पंचमढ़ी कहाँ पर है, कंचनजंगा कहाँ पर है, नोकरी किस इलाके में है। नॉर्थ ईस्ट को लेकर तो पहली पहली क्लैरिटी आपको होनी चाहिए। अक्सर लोग यहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं कि नौकरी कहाँ पर है, नागालैंड में है या मेघालय में है, मानस और डिब्रू सैखोवा या दिबांग दिबांग कहाँ पर है। ये सभी चीज़ें आपको एक लिस्ट के थ्रू याद कर लेनी चाहिए।
जो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है वो ग्लोबल विंड रिपोर्ट 2021 के बारे में है।
2020 ये एक ऐसा साल रहा जहां पर ग्लोबल विंड पावर के इंडस्ट्री में काफ़ी बढ़िया काम हुआ है। डिस्पाइट कोविड नाइन्टीन आया था, कई सारी इंडस्ट्रीज निगेटिवली इंपैक्ट हुई हैं, लेकिन विंड पावर जनरेशन में ग्रोथ देखने को मिली है। दुनिया के ओवरऑल शेयर को हम बढ़ता हुआ देख सकते हैं, लेकिन India अच्छा तो कर रहा है, बहुत अच्छा फिर भी नहीं कर पा रहा है, हम और बेहतर कर सकते हैं। तो इस रिपोर्ट को रिलीज किसने किया? इस रिपोर्ट को रिलीज किया गया है ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल के द्वारा। ग्लोबल विंड रिपोर्ट हाईलाइट करता है विंड पावर के रोल को। ये एक रास्ता तैयार करता है कि हम नेट जीरो इमिशन तक पहुंच सकें। 2050 का टारगेट रखा गया है नेट जीरो एमिशन के लिए। इसमें होगा ये कि जितना एमिशन हम कर रहे हैं वेरियस इंडस्ट्रीज के थ्रू थ्रू उसमें उसे काउंटर करने के लिए हम कुछ काउंटर मेजर्स ऐसे लें कि हम एमिशन को सिक्वेस्ट्रेट कर लें, लाइक कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन की सोखने की कई सारी तकनीकियां होती हैं, हम उनका इस्तेमाल करें। हम जितना एमिशन कर रहे हैं उतना ही उसे हम कम कर दें, काउंटर कर दें, तो जो नेट निकले वो जीरो निकल जाए। मतलब ना हमने एमिशन किया और ना ही हमने एक्स्ट्रा जो कार्बन है उसे सोखने का प्रयास किया, ठीक है। तो हम नेट जीरो पे जाने की कोशिश करेंगे। की फाइंडिंग्स रिपोर्ट की क्या है? वर्ल्ड की जो कैपेसिटी है विंड पावर से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने की, वो 2020 में 53% तक बढ़ी है। टोटल 93 गीगावाट की जो कैपेसिटी है वो 2020 में इंस्टॉल की गई। करंट जो ग्लोबल विंड एनर्जी कैपेसिटी है वो 743 गीगावाट की है, पूरी दुनिया की हम बात कर रहे हैं। इसमें 75% जो नए इंस्टॉलेशंस 2020 में देखने को मिले हैं वो चाइना और यूएसए से देखने को मिले हैं, मतलब इन लोगों ने सबसे बढ़िया काम किया है। India की बात करें तो India की जो विंड पावर से इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने की जो कैपेसिटी है वो हाल के सालों में काफ़ी बढ़ी है। फरवरी 2021 तक India की जो total installed wind power capacity है वो 38 गीगावाट की है। इस लिहाज से दुनिया में चौथा सबसे बड़ा इंस्टॉल्ड विंड पावर India के पास है। India की ग्रोथ अच्छी है, बट हम और बेहतर कर सकते हैं, जैसा कि हमने शुरुआत में बात की। ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल की बात करें तो इसे 2005 में स्टैब्लिश किया गया था। It is a kind of representative forum जहां पर दुनिया भर के जो विंड एनर्जी सेक्टर की अलग-अलग एंटिटीज हैं वो इंटरनेशनल लेवल पे यहाँ पर आ सकती हैं और इनिशिएटिव्स लिए जा सकते हैं। उद्देश्य ये है कि विंड पावर को एक लीडिंग एनर्जी सोर्स के रूप में स्टैब्लिश किया जाए ताकि इसके इकोनॉमिक बेनिफिट्स मिले और हम एक सब्सटेंशियल इन्वायरमेंटल और इकोनॉमिक बेनिफिट अवेल कर सकें। हेडक्वार्टर बेल्जियम के ब्रुसेल्स में है। हमारा next article Amboli biodiversity heritage site के बारे में है। महाराष्ट्र की सरकार ने अभी आम्बोली, जो कि वेस्टर्न घाट के सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्ट में है, उसे एक बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट डिक्लेयर कर दिया है। वहां पर कुछ समय पहले रेयर फ्रेश वाटर फिश मिली थी जिसका नाम चिस्तूरा हिरण्यकेशी रखा गया था। अभी उसे बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट डिक्लेयर कर दिया गया है। बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट जो है वो स्टेट गवर्नमेंट नोटिफाई कर सकती है लोकल गवर्निंग बॉडीज के कंसल्टेशन के साथ। यह अधिकार उनको बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट ऑफ 2002 के सेक्शन 37 से मिलता है। जो चिस्तूरा हिरण्यकेशी है, ये एक सब स्पीसीज है चिस्तूरा की। हिरण्यकेशी रिवर है आम्बोले विलेज में, उसी के नाम पर इसका नाम रखा गया है। ये एक छोटी सी कलरफुल फिश होती है जो कि वाटर और स्ट्रीम्स में पाई जाती है जहां पर ऑक्सीजन अच्छी मात्रा में हो। हमारा next article Pong dam wildlife sanctuary के बारे में है। अभी हाल ही में 27 माइग्रेटरी बर्ड्स को मरा हुआ पाया गया। कॉज एवियन इन्फ्लुएंजा था हिमाचल प्रदेश की पोंग डैम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। बात करते हैं 1975 में पोंग डैम बनाया गया बियास नदी के ऊपर। उसके बाद उसके पीछे एक बड़ा सा रिजर्वायर तैयार हो गया, जैसा कि लगभग हर डैम के पीछे आपको देखने को मिलता ही है। और उस रिजर्वायर के आसपास फ्लोरा और फौना फ्लरिश होने लगे। तो 1983 में इसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी डिक्लेयर कर दिया गया। लोकेशन आपको हिमाचल प्रदेश में मिलेगी। इसे पोंग डैम रिजर्वायर या पोंग डैम लेक के नाम से भी पुकारा जाता है। जो पानी इसमें आता है वो ब्यास नदी से आता है। मैप में लोकेशन देखना चाहें तो देखिए ये हिमाचल प्रदेश है और यहाँ पर आपको पोंग डैम मिलेगा। थोड़ा बड़े मैप में देखना चाहें तो देखिए ये हिमाचल प्रदेश है, यहाँ पर ये ब्यास रिवर है और यहीं पर पोंग डैम और पोंग रिजर्वायर है। तो लोकेशन आपने मैप में देख ली। 1994 में गवर्नमेंट ऑफ India ने इसे wetland of national importance declare किया और 2002 में इसे रामसार साइट डिक्लेयर कर दिया गया। वेजिटेशन की बात करें तो ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट आपको यहाँ पे मिल जाएंगे और कई सारे वाइल्ड लाइफ एनिमल्स का घर है ये। फौना की बात करें तो 220 स्पीसीज आपको बर्ड्स की मिलेंगी, 54 फैमिलीज से जो बिलोंग करती हैं। हिंदुकुश हिमालय से लेकर साइबेरिया तक कई सारी माइग्रेटरी बर्ड्स जो हैं वो विंटर के समय में इस जगह पर आना पसंद करती हैं। हमारा next article Jammu and Kashmir की लेक्स के बारे में है। श्रीनगर की डल लेक के साथ साथ 5 और लेक्स को प्रोटेक्टेड वेटलैंड डिक्लेयर करने का प्लान बनाया गया है। बाकी की 5 कौन सी हैं? Wular lake, Nigeen lake, Sanasar lake, Manasbal lake और पुरमंडल लेक, जिसे कई बार छोटा काशी भी कहा जाता है। डिसीजन को अभी Jammu and Kashmir wetland authority, जिसको चेयर कर रहे थे चीफ सेक्रेटरी, उनकी मीटिंग के दौरान लिया गया है। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट डिजिटल इन्वेंट्री तैयार करेगा, डॉक्यूमेंटेशन करेगा, जियो स्पेशल डेटाबेस तैयार करेगा वेटलैंड का, मतलब क्या उनकी एग्जैक्ट लोकेशन है। उसके बाद वो अपनी रिकमेंडेशन देंगे। बात करते हैं लेक्स के बारे में। डल लेक श्रीनगर में आपको मिलेगा, अर्बन लेक है।
और Jammu and Kashmir union territory में दूसरी सबसे बड़ी लेक है। इसे lake of flowers, jewel in the crown of Kashmir या श्रीनगर जेवल कई सारे नामों से पुकारा जाता है। ये कमर्शियल ऑपरेशंस का भी एक सोर्स है, like fishing, water plant harvesting यहाँ पर किया जाता है। जो इसमें पानी आता है वो झेलम नदी से आता है, ठीक है। दूसरी है वुलर लेक। ये एशिया की कुछ बड़ी फ्रेश वाटर लेक्स में से एक है, जम्मू एंड कश्मीर में ही मिलेगी। ये टेक्टोनिक एक्टिविटीज़ की वजह से बनी थी और झेलम नदी का पानी यहाँ पर भी आता है। पुराने समय में, एंशिएंट टाइम्स में इसे महापद्मसर के नाम से पुकारा गया है। लेक जो India के 42 इंडियन वेटलैंड्स हैं रामसर साइट के, उनमें भी है। निगीन लेक, ये मिडली यूट्रॉफिक लेक है। यूट्रॉफिक लेक मतलब अच्छी कंडीशन में नहीं है, जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी है। जम्मू एंड कश्मीर के श्रीनगर में आपको मिलेगी। इसे कई बार डल लेक का ही हिस्सा माना जाता है। एक नैरो स्ट्रेट है जिसे डल गेट कहते हैं, उसके जरिए निगीन लेक डल लेक से जुड़ती है।
जो बात करता है महेंद्रगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में। महेंद्रगिरी बायोस्फीयर रिजर्व असल में उड़ीसा में है और उड़ीसा में ऑलरेडी एक बायोस्फीयर रिजर्व है, तो वहाँ दूसरे बायोस्फीयर रिजर्व की बात चल रही है महेंद्रगिरी के पास, जो कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी है। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ हैं कि ये जो एरिया है जिसकी बात की जा रही है वो लगभग किन डिस्ट्रिक्ट्स में है, तो गजपति और गंजम डिस्ट्रिक्ट में है, जो कि ईस्टर्न घाट के पास है। और ये जो रीजन है वो एक तरह का ट्रांजिशन जोन बनाता है हिमालयन रीजन और सदर्न India के बीच में। यानी ट्रांजिशन जोन क्या होता है कि एक तो जैसे कोई हिमालय का पर्वत है, ठीक है, यहाँ मान लीजिए पर्वत श्रृंखला है, इस इस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फ्लोरा एंड फौना है, कुछ ऐसे हिमालयन लेपर्ड हैं या फिर क्लाउडेड लेपर्ड रह रहे हैं जो हिमालयन इलाकों में पाए जाते हैं। फिर एक थोड़ा सा ट्रांजिशन जोन है जहाँ पर प्लेन्स तो नहीं है या उस तरह का जीवन तो नहीं है जैसा शहरी या ग्रामीण होता है हमारे इलाकों में, पर जंगल थोड़े घटे हैं, थोड़ी सी जो डाइवर्सिटी है वो कम है, उसके बाद नॉर्मल इलाके स्टार्ट होते हैं। ये जो बीच का इलाका इलाका है इसे ट्रांजिशन जोन कहा जाता है। तो अगर आप कभी बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में पढ़ें तो वहाँ आपको बिल्कुल सेंटर में होता है कोर एरिया, जो यहाँ आपको दिख रहा है कोर एरिया, जहाँ पर आपके जो जिन स्पीसीज़ को या जिन जानवरों को, जिन एरियाज़ को प्रोटेक्ट करना होता है वो होते हैं। उसके बाद बफर एरियाज़ होते हैं और तब जाके ट्रांजिशन एरियाज़ होते हैं। तो क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं कहाँ पर लोग रह सकते हैं, मतलब कहाँ तक रहने की परमिशन होती है। तो कोर एरिया में कोई नहीं रह सकता, वहाँ पे अक्सर आपको रोड्स की भी परमिशन बड़ी मुश्किल से मिलती है, लेकिन ट्रांजिशन और बफर एरिया में वो बनाया जा सकता है। तो ये क्लैरिटी आपको Environment में ज़रूर मिल जाएगी। तो ये बात हो गई किसकी, महेंद्रगिरी बायोस्फीयर रिजर्व की। तो महेंद्रगिरी बायोस्फीयर रिजर्व बनाने की बात कहाँ चल रही है, ओडिशा में, किन डिस्ट्रिक्ट में, ये हमने पढ़ा। इस एरिया की और इंपॉर्टेंस है क्योंकि यहाँ पर एक मंदिर भी है, इसको रामायण सर्किट से भी जोड़ा गया और यहाँ एक रिवर भी बहती है। तो ऑलरेडी इस एरिया में रामायण सर्किट है जो कि महेंद्रगिरी में जोड़ा जा चुका है। रामायण सर्किट क्यों जोड़ा गया है यहाँ, क्योंकि यहाँ कई सारे मंदिर हैं इससे रिलेटेड, और इसके अलावा महाभारत से भी काफ़ी संबंध रहा है इस एरिया का, जहाँ पे कई मंदिर हैं, कुंती, युधिष्ठिर वगैरह वगैरह के। और यहाँ वाटर स्ट्रीम और एक रिवर की का उद्गम है, जिस रिवर का नाम है महेंद्र तनय, महेंद्र तनय रिवर यहाँ से बहती है और यहीं पर महेंद्र तनय टेम्पल भी है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है इलाका। और ये जो हिल कॉम्प्लेक्स है इसमें साल फॉरेस्ट है, मिक्स फॉरेस्ट है, ग्रासलैंड्स हैं और स्क्रब्स भी पाए जाते हैं। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट ट्राइब मिलती है जो कि है सौरा ट्राइब। ये वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप का पार्ट है। और इसके अलावा कांधा ट्राइब भी यहाँ मिलती है। और सौरा कांधा ट्राइब कहाँ मिलती है? महेंद्रगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में। तो इंपॉर्टेंट है, आप इसको जहाँ अपने शॉर्ट नोट्स बनाते हैं वहाँ ऐड जरूर करें, कौन सी ट्राइब्स यहाँ मिल रही है, कौन कौन से मंदिर हैं, क्योंकि काफ़ी न्यूज़ में रहने वाला है ये पॉइंट अगर इसको बायोस्फीयर रिजर्व का परमिट मिलता है तो। तो ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट जो उड़ीसा का फ्लोरा है वो यहाँ प्राप्त होता है। इसमें से कई सारे जो स्पीसीज़ हैं वो मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ के अराउंड फोर्टी वन और थ्रेटेंड मेडिसिनल प्लांट्स उड़ीसा के इस इस रीजन में मिलते हैं, राइट। अगला पॉइंट आ गया कि इसमें एलिफेंट काफ़ी मात्रा में India के मिलते हैं जो महेंद्रगिरी में मिलते हैं। इसके अलावा टाइगर, लेपर्ड, हैना वगैरह वगैरह आपको यहाँ मिलते हैं। एक सौ पैंसठ स्पीसीज ऑफ बर्ड, तेईस स्पीसीज ऑफ स्नेक्स, ये सब यहाँ पाए जाते हैं। पर एक और चीज़ जो इंपॉर्टेंट है, जब हम देख रहे हैं कि बायोस्फीयर रिजर्व की बात चल रही है तो बायोस्फीयर रिजर्व असल में होते क्या हैं? तो बायोस्फीयर रिजर्व असल में यूएन द्वारा डेजिग्नेट किया जाता है। यूएन की एजेंसी है यूनेस्को, वो डेजिग्नेट करती है। किस लिए? क्योंकि अगर किसी जगह में विशेष प्राकृतिक या सांस्कृतिक लैंडस्केप होता है कोई, जहाँ पर कई सारी ऐसी महत्वपूर्ण चीज़ें होती हैं, उनको आप बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर कर सकते हैं। तो बायोस्फीयर रिजर्व का काम क्या होता है? बायोस्फीयर रिजर्व फॉर्म किया जाता है ताकि कहीं पर जो नेचुरल डेवलपमेंट किसी जगह की हो रही है कि वहाँ रोड बन रहे हैं, सड़कें बन रही है, तो वो जो एक इकोनॉमिक सोशल डेवलपमेंट होती है वो डेवलपमेंट ऐसा ना करे कि वहाँ की जो कल्चरल वैल्यू है उसी को ख़त्म कर दे। तो एक बैलेंस बनाने के लिए कि नेचर को भी प्रिजर्व करेंगे, सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट का भी ध्यान रखेंगे, उसमें बैलेंस बनाने का काम करती है। जब आप किसी को बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा देते हैं तो वहाँ प्रिजर्वेशन इंपॉर्टेंट हो जाती है, नहीं तो प्रिजर्वेशन खो जाती है चीज़ों की, नहीं हो पाती। तो बायोस्फीयर रिजर्व का जो कॉन्सेप्ट है ये लॉन्च किया गया था 1971 में यूनेस्को की man and biosphere reserve programme के अंतर्गत। और जो क्राइटेरिया है कि कैसे किसी चीज़ को एक बायोस्फीयर रिजर्व माना जा सकता है, तो उसके लिए ये आपके क्राइटेरियाज हैं कि जो साइट है उसके अंदर खास बात है कि वो साइट प्रोटेक्टेड होनी चाहिए और नेचर कंजर्वेशन का एक कोर एरिया होना चाहिए। जैसे हमने पढ़ा कि कोर एरिया क्या होता है, जो बिल्कुल सेंटर पीस होता है जहाँ पर आपकी कंजर्वेशन ज़्यादा की जा सकती है। और ये एक बायोजियोग्राफिक यूनिट होना चाहिए और इसमें वायबल पॉपुलेशन भी होनी चाहिए कई लेवल्स पे। अगर किसी जगह पॉपुलेशन है ही नहीं तो आप उसको क्यों फिर बायोस्फीयर रिजर्व बनाएंगे। और इसके अलावा लोकल कम्युनिटीज़ का इन्वॉल्वमेंट होता है इसमें और उनकी नॉलेज का भी इस्तेमाल इसकी प्रिजर्वेशन में किया जाता है। और जो ट्रेडिशनल ट्राइबल या रूरल मोड्स ऑफ लिविंग होते हैं उनके उनका उस एरिया को भी आप एक रिजर्व के रूप में बना सकते हैं। अगर कहीं पर ऐसी कोई चीज़ का ट्रेडिशन का फॉलो किया जाता है जो विशेष है, अब एग्जाम्पल के रूप में अगर मेघालय के हम देखें जो वहाँ रूट ब्रिज होते हैं, इस तरह की चीज़ें अगर कहीं पर हैं तो उनको भी इस तरह के बायोस्फीयर रिजर्व्स के लिए ट्रैक किया जा सकता है। तो ये कहानी है किस चीज़ की, व्हाट आर बायोस्फीयर रिजर्व्स, कौन से की बात चल रही है, कहाँ वो सिचुएटेड है, क्यों, क्या इंपॉर्टेंट उस लोकेशन की, हमने सब कवर किया। एक बार देखते हैं इंपॉर्टेंट बायोस्फीयर रिजर्व्स India में कौन कौन से हैं। तो आपको दिख रहे हैं कोल्ड डेजर्ट है, नंदा देवी है, कई सारे बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं। ये आपको याद रहना चाहिए कि पंचमढ़ी कहाँ पर है, कंचनजंगा कहाँ पर है, नोकरी किस इलाके में है। नॉर्थ ईस्ट को लेकर तो पहली पहली क्लैरिटी आपको होनी चाहिए। अक्सर लोग यहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं कि नौकरी कहाँ पर है, नागालैंड में है या मेघालय में है, मानस और डिब्रू सैखोवा या दिबांग दिबांग कहाँ पर है। ये सभी चीज़ें आपको एक लिस्ट के थ्रू याद कर लेनी चाहिए।
Next article Navegaon Nagzira tiger reserve के बारे में है। वहां पर आग लगी थी।
लेबरर्स ने उसे बुझाने का प्रयास किया। पाँच लेबरर्स आग की चपेट में आए, तीन ने अपनी जान गंवा दी और दो बुरी तरीके से घायल हो गए। नवेगांव नगजीरा टाइगर रिजर्व जो कि महाराष्ट्र में है, इसी संदर्भ में न्यूज में आया। लोकेशन क्लियर हो गई, महाराष्ट्र। 2013 में इसे 46 टाइगर रिजर्व के तौर पर नोटिफाई किया गया था। इस टाइगर रिजर्व में कई सारे प्रोटेक्टेड एरियाज हैं। 2000 Navegaon national park, Navegaon wildlife sanctuary, Nagzira wildlife sanctuary, new Nagzira wildlife sanctuary और कोका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। मैप में लोकेशन डेफिनेटली आप देखना चाहेंगे, हैव अ लुक। तो ये देखिए, ये है नवेगांव नेशनल पार्क और ये है नगजीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो इस पूरे एरिया को मिलाकर आपको मिलेगा नवेगांव नगजीरा टाइगर रिजर्व। ठीक है, फ्लोरा की बात करें तो आपको southern tropical dry deciduous forest मिल जाएँगे, कुछ थॉर्नी प्लांट भी मिल जाएँगे, नहीं कुछ मिलेगा तो बम्बू तो मिल ही जाएगा खूब सारा। फौना में आपको leopards, wild dogs, wolf jackal, jungle cat ये सब मिल जाएँगे। हर्बीवर में अगर आप बात करें तो चीतल, सांभर, नीलगाय, चौसिंघा, barking deer, wild pig, Indian gaur, mouse deer ये सब मिलेंगे और 300 से ज़्यादा पक्षियों की प्रजाति भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो ये पूरा आर्टिकल नवेगांव नगजीरा टाइगर रिजर्व के बारे में। देखते हैं अपना नेक्स्ट आर्टिकल। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल डॉल्फिन सेंसस के बारे में है। उड़ीसा के state forest and environment department ने अभी हाल ही में फाइनल डेटा डॉल्फिन सेंसस का रिलीज किया। उड़ीसा के कोस्ट का जो पूरा रीजन है उसे कवर किया गया है। चिल्का जो वहां पर डॉल्फिन्स की पॉपुलेशन है, ये India की सबसे बड़ी ब्रैकिश वाटर लेक है उड़ीसा के कोस्ट पर। डॉल्फिन की पॉपुलेशन पिछले साल की तुलना में इस साल दुगनी पाई गई है। 544 इरावदी, बॉटल नोज और हम्पबैक डॉल्फिन्स इस साल देखे गए हैं। पिछले साल ये संख्या 233 थी। ऐसा इसलिए है क्योंकि इलीगल एम्बार्कमेंट लगा लिए जाते थे जिसमें इन डॉल्फिन्स को कैच करके पकड़ लिया जाता था। उसे उड़ीसा की सरकार ने खत्म करवाया है, जिसके बाद इनकी संख्या अब ज्यादा देखी जा रही है। तो अच्छी बात है कि डॉल्फिन सेंसस में ज्यादा संख्या देखने को मिली है। आर्टिकल है वो डेन्यूब स्टर्जन के बारे में है। डेन्यूब एक रिवर है यूरोप की और स्टर्जन मछली की एक प्रजाति है। अब तो मामला क्लियर हो गया होगा। अभी हाल ही में एक रिपोर्ट रिलीज की गई है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड के द्वारा डेन्यूब स्टर्जन के इलीगल सेल के ऊपर। ये दुनिया की कुछ मोस्ट इंडेंजर्ड स्पीसीज में से एक है। जो लोअर डेन्यूब रीजन है, मतलब नदी का जो अंत का इलाका, वहाँ पर specially Bulgaria, Romania, Serbia, Ukraine, यहाँ पर इसकी इलीगल सेल बहुत ज्यादा है। देखिए ये है river Danube, Germany, Austria, Slovakia, Hungary, ये रिवर्स, ये जो कंट्रीज हैं दिख रही हैं। अभी जिन देशों की हम बात कर रहे थे इस रिवर के लोअर रीच में, 2000 रोमानिया, सर्बिया, बल्गारिया और ये है यूक्रेन। ये यहाँ पर देखिए स्ट्रेच होते हुए यहाँ तक आ रहा है। तो इन चारों देशों में इसका जो इलीगल कंजम्पशन है वो बहुत ज्यादा है इस फिश का।
अब देखिए इस फिश के बारे में बात करें तो जो स्टर्जन है ये तब से एग्जिस्टेंस में है जब अर्थ पे डायनासोर्स हुआ करते थे। मैं आपसे पूछूं कि आज अगर डायनासोर्स होते तो क्या होता? तो होता क्या, हम उनके दांत बेच रहे होते। कहीं पर अगर कुछ डायनासोर्स, ऐसी मान्यता है कि आग फेंका करते थे मुंह से, तो कहीं भट्टी वगैरह में आग जलाने की आवश्यकता होती तो हम उनका इस्तेमाल कर रहे होते। कुल मिला के एक्सप्लॉइट तो हम उनको भी कर रहे होते। तो ये जो जीव है ये डायनासोर के समय से है, लगभग 200 मिलियन पहले से। ये लंबाई में कई बार 8 मीटर तक हो जाते हैं और लगभग 100 सालों तक जीते हैं। इन्हें लिविंग फॉसिल का दर्जा भी दिया गया है। लिविंग फॉसिल का मतलब क्या होता है? देखिए कुछ जीव बहुत पुराने हैं, लाइक ये जीव जो है वो 200 मिलियन ईयर्स पुराना है, लेकिन फॉसिल इसलिए बोलते हैं क्योंकि 200 मिलियन ईयर्स में इनके स्ट्रक्चर में कुछ खास बदलाव नहीं आया या बहुत कम बदलाव आया। तो ये उस समय की जानकारी हमें दे देते हैं कि उस समय कैसा रहा होगा सब कुछ सिस्टम, इसलिए इन्हें फॉसिल कहा जाता है। बट लिविंग है इसलिए लिविंग फॉसिल कह देते हैं। तो लिविंग फॉसिल का मतलब आपने समझ लिया। जो स्टर्जन है चूंकि बहुत लंबे समय तक जीते हैं, बहुत लंबे इंटरवल में, मतलब मैच्योर भी बहुत देर से होते हैं, बहुत इंटरवल पे अंडे भी देते हैं, तो इसीलिए ये इन्वायरमेंटल स्ट्रेस को ज्यादा झेल नहीं पाते। That's why ये ग्रेट इंडिकेटर होते हैं रिवर की हेल्थ को लेकर। अगर ये मर रहे हैं मतलब रिवर अच्छी स्थिति में नहीं है, तो इकोलॉजिकल पैरामीटर की तरह भी वर्क करते हैं ये। देखिए स्टर्जन की नदर्न हेमिस्फीयर में 27 स्पीसीज पाई जाती हैं, कुछ तो केवल फ्रेश वाटर में रहती हैं, कुछ एनाड्रोमस होती हैं। एनाड्रोमस होने का मतलब है कि ये या तो मरीन या फिर ब्रैकिश एनवायरनमेंट में रहते हैं, लेकिन जब इन्हें अंडे देने होते हैं तो ये फिर रिवर में चले जाते हैं, ये उल्टा ट्रेवल करके जाते हैं। लाइक रिवर अगर ऐसे आके यहाँ पे ब्लैक सी में मान लीजिए डेन्यूब मिल रही है, तो ये वैसे तो यहाँ पर या तो किनारे वाले ब्रैकिश वाटर में रहेंगे या फिर यहाँ रहेंगे, लेकिन जब अंडे देना होगा तो फिर ये वापस से रिवर में ऐसे ट्रेवल करके जाएंगे, यहाँ पर कहीं किनारे पर अपने अंडे देंगे। तो ऐसे जो जीव होते हैं उन्हें एनाड्रोमस कहा जाता है। डेन्यूब स्टर्जन जो है वो ब्लैक सी में यूजुअली रहते हैं और डेन्यूब रिवर में माइग्रेट करते हैं स्ट्रीम के ऑपोजिट अंडे देने के लिए। थ्रेट ओवर एक्सप्लॉयटेशन की वजह से है, पोचिंग की वजह से है। कई बार चूंकि ये नदियों में जाते हैं तो अगर यहाँ पे डैम बना देंगे तो इनका रूट ब्लॉक हो जाएगा, तो भी इन्हें दिक्कत हो जाएगी। आईयूसीएन के रेड लिस्ट में देखिए 6 स्पीसीज हैं स्टर्जन की जो डेन्यूब रिवर में मिलती हैं, उनमें से 5 क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं और साइट्स के अपेंडिक्स 2 में है, मतलब काफी खतरे में है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की बात करते हैं, वर्ल्ड का लीडिंग कंजर्वेशन ऑर्गेनाइजेशन है, लगभग 100 देशों में वर्क करते हैं। 1961 में बनाया गया था। स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में इनका हेडक्वार्टर है। सिंपल सा काम है, नेचर को कंजर्व करना है और जो थ्रेट फेस कर रही है हमारी अर्थ या उसकी डाइवर्सिटी, उसे उससे बचाना है थ्रेट से। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के कुछ इनिशिएटिव हैं, T into two goal, tiger की पॉपुलेशन को डबल करने का गोल था, traffic, living planet report, earth hour, ये सब इनके इनिशिएटिव्स हैं, ठीक है।
आर्टिकल बात करता है मंकी डैक्टाइल के बारे में। अब ये क्या है इसके बारे में जानते हैं। रिसर्चर्स ने हाल ही में पेट्रोसोर स्पीसीज का एक जो इनको फॉसिल मिला था उसके बारे में बताया है कि इसके जो थम्स हैं वो अपोजेबल है। अपोजेबल थंब मतलब क्या होता है कि जो आपका अंगूठा है वो किसी भी उंगली तक पहुंच सकता है, आपके हाथ की जिस हाथ का अंगूठा है वो पांचों उंगली तक पहुंच सकता है, यानी आप किसी चीज़ को होल्ड कर सकते हैं। जैसे ये देखिए, ये होता है अपोजेबल थंब, जहाँ पर आप एक तरह से इसको पकड़ पा रहे हैं, पावर ग्रिप कर पा रहे हैं या प्रिसिशन ग्रिप कर पा रहे हैं। यानी कोई भी चीज़ अगर आपको पत्थर उठाना है, धनुष चलाना है या होल्ड करना है किसी चीज़ को, तो आपको ग्रिप चाहिए। तो जो भी स्पीसीज ऐसा कर पाती है, पावर ग्रिप बना पाती है, वो कोई चीज़ होल्ड कर सकती है, पेड़ों पर लटक सकती है, हथियार चला सकती है। तो रिसर्चर्स ने पेट्रोसॉर को की स्पीसीज के बारे में वर्णन किया है, जो कि पहला इंस्टेंस है जिनका कि अपोजेबल थंब था लिम्स में। और ये असल में रेप्टाइल्स हुआ करते थे जो बिल्कुल डायनासोर से रिलेटेड है। नाम कैसे पड़ा इसका? टेरोसॉर और डायनासोर उससे रिलेटेड ही हैं, उसके कजन्स ही हैं। ये रेप्टाइल्स हैं एक तरह के, जो पहले एनिमल है इंसेक्ट्स को जो इवॉल्व हुए, मतलब कीड़े मकोड़े जो उड़ते हैं उनके बाद उड़ने वाले पहले एनिमल बने ये, राइट। तो इनसे पता चला कि ये जो अलग अलग स्पीसीज थी बाद में और ज़्यादा इवॉल्व हुई, इनकी साइज़ बढ़ते चले गए। तो बाद में ये बिल्कुल जो फाइटर जेट्स होते हैं उनकी साइज़ तक के बड़े बड़े होने लग गए, या फिर एक मीटर से लेकर कई मीटरों तक लंबे ये आपको दिखने लग गए ये जीव। और ये जो फॉसिल है ये असल में चाइना में मिला है, तियाजियोशान लियांग लियोंग तियाजियोशान लायोनिंग चाइना में जगह है जहाँ ये मिला है। ये 160 मिलियन ईयर्स ओल्ड है और इसका नाम रखा गया है कुनपेंगो टेरस एंटी पोलिकैटस, यानी कि मंकी डेक्टाइल, यानी मंकी की तरह ये होल्ड कर सकता था किसी भी ऑब्जेक्ट को, अपोजेबल थंब से प्रिसिशन ग्रिप बना सकता था, पावर ग्रिप बना सकता था। तो इसको आप याद कैसे रखेंगे? मंकी डेक्टाइल को मंकी की तरह इसका ग्रिप था, तो ये ओल्डेस्ट एक तरह का रेप्टाइल मिला है जिसमें कि पावर ग्रिप थी जिसके पास। तो ये जो पता चला इसका नाम एंटी पॉलीकैटस इसलिए रखा गया कि इसके पास अपोजिट थम्स थे, यानी रिसर्चर्स को ये पहली डिस्कवरी मिली थी जिनके पास अपोज थंब थे, यानी वो किसी भी चीज़ को होल्ड कर सकते थे। इनका जो फोर लिम्ब है और जो इनकी बॉडी है, इसको जो स्टडी किया गया उससे पता चला कि ये इससे किसी चीज़ को ग्रैस्प कर लेते थे, मतलब पकड़ लेते थे। तो इसकी वजह से ये एर्बोरियल लाइफ जी पाते थे। एर्बोरियल लाइफ मतलब पता है क्या होता है? जो लोग पेड़ पे जीते हैं, जो जानवर, तो जैसे बंदर किसी चीज़ को होल्ड कर पाते हैं, अगर आपको पेड़ों पे रहना है तो शाखाएं पकड़नी होंगी, एक पेड़ से दूसरे पेड़ पे जंप मारनी होगी, उसके लिए ये ग्रिप चाहिए होती है। तो अक्सर जानवर ग्रिप नहीं बना पाते, तो ये ग्रिप बना पाएंगे तो ये ऑब्वियसली एरोबियल लाइफ को अडॉप्ट कर पाते थे, पेड़ों पे रह पाते थे। तो हमने बात करी मंकी डेक्टाइल की, जिनकी पावर ग्रिप मंकी की तरह थी। याद रखिए ये मंकी नहीं थे, राइट, ये रेप्टाइल्स थे। और किसके जैसे थे ये? डायनासोर्स के जैसे। अगला रेवाकॉन्डन इंडिकस के बारे में बात की गई है। एक जगह है मध्य प्रदेश में, उसका नाम है टीकी। टीकी फॉर्मेशन एक समय है जबकि यहाँ डायनासोर्स वगैरह हुआ करते थे, उस समय को हम कहते हैं टीकी फॉर्मेशन। यहाँ पर कुछ वर्टिब्रा फॉसिल मिले हैं, यानी जो आईआईटी खड़गपुर के रिसर्चर्स हैं उन्हें एक तरह के अवशेष मिले हैं, फॉसिल फ्यूल्स मिले हैं।
जीवाश्म जिसे हम कहते हैं, जिनमें इन्होंने एक नई स्पीसीज का पता लगाया जिसका नाम है रेवाकॉन्डन इंडिकस। अब याद रखिए इंडिकस जिस भी नाम में लगे वो इंडियन होता है, जैसे बॉस इंडिका किस चीज़ का नाम है बताइए मुझे, आप सर्च करिए ज़रा बॉस इंडिका किसे कहते हैं। याद रखिए इंडिकस या इंडिका जब हो तो वो इंडियन ही स्पीसीज होती है। तो इन्होंने नए स्पीसीज का नाम रखा है रेवाकॉन्डन इंडिकस। ये असल में इस चूहे की तरह दिखने वाला जीव है, राइट। और ये दो नए जीन हैं जिनको सीनोडॉट स्पीसीज के अंदर डाला गया है। पहले का नाम है इंडिथेरियम फ्लोरिस और दूसरे का नाम है टिकॉन्डियन क्रॉम्पोंटनी। तो ये जिस जगह से निकला है उसका नाम टीकी है, जहाँ ये मिले हैं, और इनकी जो स्पीसीज है उनका नाम रखा है इन्होंने रेवाकॉन्डन इंडिकस, ये आपको पता होना चाहिए। तो ये जो रेवाकॉन्डन इंडिकस है असल में एक तरह का साइनोडॉट है। साइनोडॉट मतलब ये चूहे की तरह दिखने वाला जीव, इन्हें हम कहते हैं साइनोडॉट। ये 220 मिलियन साल पहले रहा करते थे। खास बात यह है कि जो हम जब पढ़ते हैं ना कि जीवों का एवोल्यूशन हुआ, पंख निकले, कुछ जीवों के कुछ उड़ने लग गए, कुछ की सींगें निकल आई, तो ये ऐसे लिविंग मैमल्स थे जो कि एग लेइंग वर्टिब्रा थे। इनकी रीढ़ की हड्डी हुआ करती थी, ये वर्टिब्रास थे जो कि एग लेइंग थे। नॉर्मली मैमल्स एग नहीं ले करते, आपको पता ही है, मर्सुपियल्स को छोड़ के। तो इन्हें साइनापीड भी कहा जाता था। इनका एक पुराना रिश्ता है क्योंकि इनके बॉडी में बोन्स हैं और इनमें इनके माउथ्स के अंदर, मुंह के अंदर एक सेकेंडरी प्लेट होती है जो कि ह्यूमंस की तरह होती है। जैसे हमारे अंदर दो प्लेट्स होती है मुंह के अंदर जिसे हम चबा पाते हैं किसी भी चीज़ को, तो इस तरह इनके अंदर भी उस खास बात थी, तो वो थी साइनोडॉट्स। कहाँ मिले हैं? एमपी में, ठीक है, नाम से ही क्लियर है, टिकीडोंटन क्रॉम्पोटनी मतलब टिकी के इलाके में मिले हैं। तो ये इनकी बात हो गई। आर्टिकल बात करता है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में। ये एक तरह की चिड़िया हैं। इसकी खास बात यह है कि ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट में एंडेमिक है, केवल इसी रीजन में पाई जाती है, यानी India पाकिस्तान के रीजन में। पाकिस्तान में इसका कुछ शिकार किया गया, इनमें से दो चिड़िया को मार गिराया गया, तो इसलिए न्यूज़ में रही। हमें ज़रूरत क्यों है इसको रिवाइज करने की, क्योंकि ये India के जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसके शेड्यूल वन के अंतर्गत आती है, यानी इसको फुल सपोर्ट प्राप्त है गवर्नमेंट का, पूरी प्रोटेक्शन प्राप्त है। क्यों? क्योंकि ये एक तो एंडेमिक है और दूसरी क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, ठीक है। इसकी खास बात यह है कि दुनिया की सबसे हैवी बर्ड है जो उड़ सकती है, इतनी भारी होने के बावजूद ये उड़ पाती है। ये वो इसकी कहानी। कहाँ पाई जाती है ये? तो जहाँ इसका हैबिट, हैबिटेट है वो है ड्राई ग्रासलैंड, सूखे घास के मैदान और स्क्रब्स लैंड, वहाँ पर ये मिलते हैं। और India में ये रीजन जहाँ आपको इस तरह की वेजिटेशन मिलेगी वो है राजस्थान और गुजरात, जहाँ ये मैक्सिमम रूप से India में पाए जाते हैं। कुछ ये कभी-कभी महाराष्ट्र, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश में भी देखे जाते हैं। तो अभी जो उनका कंजर्वेशन स्टेटस है वो देख लेते हैं। India की में ये वाइल्ड लाइफ एक्ट के शेड्यूल वन के अंतर्गत आते हैं और साइट्स के अपेंडिक्स वन में है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है और 150 से भी कम चिड़ियाँ ये दुनिया भर में बची है। और ये ओमनीवोरस बर्ड्स होते हैं। प्रॉब्लम ये है कि ये लगातार इनको खतरा है क्योंकि नंबर्स कम है। खतरा किस चीज़ से? हंटिंग से पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा होती है, India में प्रोटेक्शन प्राप्त है इसको। हैबिटेट लॉस हो रहा है इनका लगातार, जो एग्रीकल्चर बढ़ता जा रहा है इनसे इनके इनको लॉस हो रहा है इनके रहने की जगह का, और ये अक्सर जो बिजली की तारों से टकरा के मर जाते हैं। तो अब इनको बचाने के लिए गवर्नमेंट कुछ इनिशिएटिव्स लॉन्च करती है, जैसे एक स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम है जहाँ की जिसके अंतर्गत इनको ब्रीडिंग की जाएगी कैप्टिविटी में, और ब्रीडिंग करने के बाद जब कुछ बड़े हो जाएंगे चिड़ियाँ तब उनको खुले में छोड़ दिया जाएगा वाइल्ड में। और ये जो प्रोग्राम है स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम, ये integrated development of wild life habitat के अंतर्गत चल रहा है, जिसको कौन रन कर रहा है मिनिस्ट्री हमें हमेशा पता होनी चाहिए। तो ये बहुत सिंपल मिनिस्ट्री है जिसे आप उम्मीद कर सकते हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ Environment ही इसको रन कर रही है, ministry of Environment forest and climate change. तो इनका ये प्रोग्राम है habitat improvement and conservation breeding of great Indian bustard and integrated approach. नाम से आपको पता लग जाएगा किस चीज़ के बारे में है, तो उतना सोचने का इसमें ज़रूरत नहीं है। नाम में मेंशन है तो आपको पता है क्या है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है जो मैं आपको बता चुका हूँ, कैप्टिव में ब्रीडिंग करना और फिर चिड़ियों को जब थोड़ी बड़ी हो जाए तो जंगल में छोड़ देना। इसके अलावा राजस्थान गवर्नमेंट का खुद एक प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है जो कोशिश करता है कि इनके लिए एक अलग व्यवस्था की जाए ताकि ये इंसानी दबाव से कम रहे, इनको प्रेशर ना पड़े कि भाई एग्रीकल्चर लैंड बढ़ रहा है, हैबिटेट का लॉस ना हो, कुछ ऐसी ब्रीडिंग की व्यवस्था की जाए ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के लिए। इसके बाद अगला आर्टिकल है डिस्क फुटेड बैट के बारे में। ये एक तरह की चमगादड़ है जो हमें मिला है, जो कि बैम्बू ड्वेलिंग में रहता है, यानी बांस के जंगलों में रहता है। और ये हमें कहाँ इसको पाया गया तो ये नोंगक्लिम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मेघालय मिला है। तो ये खास बात ये कहाँ मिला बस ये याद रखिए, बाकी अदरवाइज जो इसकी, जो इसके पैर डिस्क की तरह होते हैं, इतना ही जानना है। इसके विषय में ज़्यादा आप जानना मेरे हिसाब से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जेनेटिकली थोड़ा अलग है बाकी अपनी स्पीसीज जो अभी तक हमें मिले हैं। खास बात यह है कि मेघालय का बैट काउंट अब 66 हो चुका है। सबसे ज़्यादा बैट हमें कहाँ मिलते हैं तो मेघालय में मिलते हैं, India में। इतनी सी बात इसमें जानने लायक है। अगला इंपॉर्टेंट आर्टिकल, हाँ ये इंपॉर्टेंट है कि कहाँ मिला, तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो नोंगखलिम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये मेघालय में, राइट, ये नाम आपको याद रहना चाहिए। अगला आर्टिकल है national climate vulnerability assessment report के बारे में। Department of science and technology ने एक रिपोर्ट रिलीज की थी, क्लाइमेट वल्नरेबिलिटी असेसमेंट की बात करता है कि कितना जो India में अभी जो फ्रेमवर्क है, कितनी प्रिपरेशन हुई है, कितना हमारा जो सेटअप है वो तैयार है और कितना उन पर रिस्क है, कितने वल्नरेबल है वो। तो इसमें आइडेंटिफाई किया गया कौन कौन से राज्य सबसे ज़्यादा वल्नरेबल है, बहुत ही चुनौतीपूर्ण स्थिति में जो है। तो इसके अंदर अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स को भी इनकी लिस्टिंग की गई है। तो इसका फ़ायदा क्या होगा, खास बात क्योंकि रिपोर्ट है, रिपोर्ट नेशनल रिपोर्ट है, कौन बना रहा है, किसने रिलीज किया, इंपॉर्टेंट है, department of science and technology. क्या किसी से मदद करेगा हमें, हमें एडॉप्शन के जो हमारे तरीके हैं उसमें कैसे हमें और बेहतर प्रोग्राम्स लॉन्च करने हैं जो बेहतर तरीके से क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल कर पाएँ, उसके बारे में हमें तैयार करेगा। तो 24 राज्यों को ऑलमोस्ट इसमें कंसिडर किया गया और दो यूनियन टेरिटरीज को। तो इसमें department of science technology plus एक Swiss agency for development and cooperation के साथ मिलकर इन्होंने डेवलप किया है। याद रखिए India में किसने रिलीज की तो डीएसटी ने किया था, department of science and technology. इसमें कई सारे फैक्टर्स हैं जो दिखाते हैं कि वल्नरेबिलिटी किस लेवल पर है, कितनी जनसंख्या आपकी गरीबी की रेखा से नीचे रह रही है, नेचुरल रिसोर्सेज से कितना आपका इनकम शेयर है। अगर कहीं क्लाइमेट चेंज हुआ, लेट से बाढ़ आ गई, आप खेती करते थे तो आपकी ज़मीन बर्बाद हो गई, तो फिर आप नेचुरल रिसोर्स से जो पैसे कमा रहे थे, जो आपका इनकम का स्रोत था वो तो ख़त्म हो गया।
कितने प्रपोर्शन ऑफ मार्जिनल या स्मॉल लैंड होल्डिंग्स हैं, कितनी महिलाओं की पार्टिसिपेशन है वर्कफोर्स में, कितनी हेल्थ केयर वर्कर की डेंसिटी है कहीं पर। तो इससे पता लगता है कि अगर कहीं बहुत कम हेल्थ केयर वर्कर्स है तो वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा वल्नरेबल होगा। तो ये इसके प्रोमिनेंट की की जो ड्राइवर्स हैं वो हैं। और जो रिपोर्ट का नतीजा आया वो ये आया कि सबसे ज़्यादा जो हाईएस्ट वल्नरेबल स्टेट है वो है असम, झारखंड, बिहार, छत्तीसगढ़, वेस्ट बंगाल, अरुणाचल प्रदेश। जो आपको पहले से ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जहाँ भूकंप या तो बाढ़ ज़्यादा आती है या ज़्यादा जहाँ गरीबी है, वो रीजन्स अपने आप ज़्यादा वल्नरेबल हो जाएंगे इंडिकेटर्स देख के। जो लो वल्नरेबल स्टेट्स हैं उत्तराखंड, हिमाचल, हरियाणा, तमिलनाडु, केरला, नागालैंड, गोवा एटसेट्रा, महाराष्ट्र, जो बेटर बेटर ऑफ स्टेट्स हैं। तो इनमें भी जो हाईली वल्नरेबल डिस्ट्रिक्ट हैं तो उसमें असम, बिहार और झारखंड के ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो category of highly vulnerable districts में आते हैं। तो इसको आप अगर आप एक बार देख लेंगे तो आपको पता लग जाएगा अच्छा ये राज्य हैं जो हाई वल्नरेबल हैं, जो नॉर्मली हम जिनके बारे में बहुत कुछ पढ़ते ही रहते हैं।
हमारा first article blue nature alliance के बारे में है। ओशंस बहुत ज़रूरी होते हैं ऑक्सीजन की सप्लाई के लिए, नेचुरल रिसोर्सेज के लिए। अगर हम चाहते हैं कि हम सुकून से जीते रहें तो ज़रूरी है कि ओशंस स्टेबल रहें, उनकी बायोडाइवर्सिटी अच्छी तरीके से वर्क करती रहे। बिल्कुल इसी उद्देश्य से 20 अप्रैल 2021 को एक अलायंस एग्जिस्टेंस में आया। नाम दिया गया blue nature alliance. Blue nature alliance का गोल ये है कि वो पूरी दुनिया में 7 मिलियन स्क्वायर माइल का जो ओशन का एरिया है उसे आने वाले 5 सालों में रीस्टोर करेंगे। मतलब कि जो उनकी नेचुरल कैपेसिटी है उसे वापस से इंप्रूव करने की कोशिश की जाएगी। ये है क्या? नाम से ही स्पष्ट है, एक अलायंस है, मतलब कुछ लोग मिलकर एक साथ आए होंगे। तो ये ग्लोबल पार्टनरशिप है जिसमें 5 कोर पार्टनर्स हैं, इसके अलावा कुछ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं। बात करते हैं 5 कोर पार्टनर्स के बारे में। पहला है कंजर्वेशन इंटरनेशनल, दूसरा है द ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी, तीसरा प्यू चैरिटेबल ट्रस्ट, चौथा मिंड्रू फाउंडेशन और पांचवा Rob and Melanie Walton foundation. तो ये 5 लोग हैं जिन्होंने मिलकर इस ब्लू नेचर अलायंस को स्टार्ट किया है। उद्देश्य बिल्कुल यही है कि ओशन की बायोडाइवर्सिटी को सेफगार्ड किया जाए, क्लाइमेट चेंज के प्रति वो रिजिलियंट बने, उनको सहने की क्षमता रखें, ह्यूमन वेलबींग को भी प्रमोट करना है, इकोसिस्टम के साथ उनकी कनेक्टिविटी को इंश्योर करना है। ओशंस को बचाना है, इसका मतलब ये नहीं है कि जो लोग ओशंस पे डिपेंडेंट हैं उनको बिल्कुल दरकिनार कर दिया जाए या बिल्कुल अलग कर दिया जाए, दूर कर दिया जाए, ये ऑब्जेक्टिव नहीं है। टारगेट क्या है अलायंस का? देखिए 18 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर का जो ओशन है उसे 5 सालों में रीस्टोर करना है। एक ही जगह पे नहीं, अलग-अलग जगहों पर कुछ साइट्स को चूज किया जा रहा है। इन्हें अगले 5 सालों में वर्ल्ड ओशन का 5% प्रोटेक्ट करना है। अगर लॉन्ग टर्म टारगेट की बात करें तो 2030 तक इन्हें दुनिया के 30% ओशन को कंजर्व करना है। टारगेटेड ओशंस कौन से हैं? देखिए 7 लोकेशंस को टारगेट किया गया है। पहला है अंटार्कटिका, दूसरा फिजी, तीसरा कनाडा, चौथा सिसिलीज, पांचवा पलाऊ, छठा वेस्टर्न इंडियन ओशन और सातवां त्रिस्तान दी कुन्हा, जो कि एक आइलैंड है साउथ अटलांटिक ओशन में। जो अलायंस है वो लोकल कम्युनिटीज के साथ मिलकर काम करेगा और नेशनल लीडर्स के साथ भी। इन, इनका एक बहुत अच्छा सा कॉन्सेप्ट है, ये एक्चुअली में मरीन प्रोटेक्टेड एरियाज बनाएंगे, एमपीएज, और वहाँ पर जो मैनेजमेंट है उसे बेहतर किया जाएगा, जो एग्जिस्टिंग है उनके मैनेजमेंट को भी बेटर करने की कोशिश की जाएगी। बात करते हैं कंजर्वेशन इंटरनेशनल यानी कि सीआई के बारे में। American non profit environmental organisation है, 1987 में एग्जिस्टेंस में आया था। इनका काम बिल्कुल सिंपल है, जो ओशियंस क्रिटिकल बेनिफिट हमें देते हैं उनको हाईलाइट करना, स्पॉटलाइट करना और उनको बचा के रखना। जैसे ओशन से हमें फूड, फ्रेश वाटर, डिसैलिनाइजेशन के बाद लाइवलीहुड और स्टेबल क्लाइमेट ये सब मिलता है, उसको हाईलाइट करना। इसका हेडक्वार्टर यूएसए के वर्जीनिया में है। Next article blue flag beaches के बारे में है। अभी हाल ही में उड़ीसा की गवर्नमेंट ने जो प्लान बनाया था कि वो कुछ बीचेस को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन के लिए प्रयास करेंगे, वहां के फिशरमैन इसका काफ़ी तेजी से विरोध कर रहे हैं, क्योंकि उसके बाद कई सारी एक्टिविटीज़ को रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है अगर किसी बीच को ब्लू फ्लैग का सर्टिफिकेशन दिलवाना है तो। जो ब्लू फ्लैग वाले बीच होते हैं उन्हें क्लीनेस्ट बीच माना जाता है दुनिया का। Blue flag most recognised voluntary eco label है, जिसे बीचेस को, मरीनास को, मरीनास जहाँ पर एक तरीके का डॉक यार्ड होता है जहाँ पर छोटे जो याच वगैरह होते हैं वो डॉक कर सकते हैं। जो सस्टेनेबल बोटिंग टूरिज्म ऑपरेटर्स हैं उन्हें ये सर्टिफिकेट्स दिए जाते हैं। क्राइटेरिया क्या है सर्टिफिकेशन का? कई सारे क्राइटेरियाज पूरे करने पड़ते हैं, environmental, educational, safety, accessibility criteria. 33 criterias हैं जो क्वालिफाई करने होते हैं ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन के लिए। जैसे वाटर का लेवल अच्छा होना चाहिए, साफ होना चाहिए, वेस्ट डिस्पोजल फैसिलिटी अच्छी होनी चाहिए, डिसेबल्ड फ्रेंडली हो, फर्स्ट एड इक्विपमेंट्स हो, पेट्स वगैरह कोई वहाँ ना ले जा सके। कुछ क्राइटेरिया वॉलेंट्री होते हैं, कुछ कंपलसरी होते हैं। इसे अवार्ड किया जाता है डेनमार्क बेस्ड एक नॉन प्रॉफिट फाउंडेशन है, इन, इसका नाम है foundation for environmental education, F double E FEE. ये ये सर्टिफिकेट ग्रांट करते हैं, ठीक है। India ने भी ऐसा कुछ एक मैकेनिज्म ऑप्ट किया है जिसे बीम्स कहा जाता है। India अपनी ओर से भी सर्टिफाई करता है बीचेस को अगर वो अच्छी क्वालिटी मेंटेन कर रहे हैं तो। Beach environment and aesthetic management services इसका फुल फॉर्म है। जो ICZM है, integrated coastal zone management project है, उसी के तहत ये बीम्स के तहत जो सर्टिफिकेशन है वो दिया जाता है। बीम्स को लॉन्च किया गया था एक साथ मिलकर सिकॉम और ministry of environment forest and climate change के द्वारा। सिकॉम का फुल फॉर्म है society of integrated coastal management. ये सारी बातें ब्लू फ्लैग बीचेस के बारे में, कल वर्ल्ड अर्थ डे के बारे में है। 22 अप्रैल को इसे हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। इस बार इसकी फिफ्टी फर्स्ट एनिवर्सरी थी। 2021 की थीम थी रिस्टोर आवर अर्थ। पहली बार इसे 1970 में सेलिब्रेट किया गया था। सिग्निफिकेंस ये है कि पेरिस एग्रीमेंट का आपने नाम जरूर से सुना होगा। 2016 में अर्थ डे के मौके पर ही इसे साइन किया गया था। हमारा next article state of global climate report 2020 के बारे में है। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ने इस रिपोर्ट को अभी हाल ही में रिलीज किया है। क्या निकल के आया इस रिपोर्ट में? 2020 हाल फिलहाल के तीन सबसे गर्म सालों में से एक रहा। इसके पहले के दो जो सबसे गर्म साल थे वो 2016 और 2019 थे। ग्रीन हाउस गैसेस के बारे में जो जानकारी मिली दैट वाज कि 2019 और 2020 में लगातार ग्रीन हाउस गैसेस का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो इंक्रीज हुआ है, जबकि 2020 में कोविड 19 की वजह से बहुत सारी एक्टिविटीज बंद हो गई थी और ग्रीन हाउस गैसेस रिड्यूस कर गई थी। स्टिल उनका जो कॉन्सेंट्रेशन है वो लगातार बढ़ता रहा है। ओशंस की बात करें तो 2020 में हाईएस्ट हीट कंटेंट रिकॉर्ड किया गया है ओशंस में। 80% ओशन सर्विस एरिया, जहां से हम कोई भी सर्विस ओशन से एक्सेस करते हैं, वहां पर हमने कम से कम एक मरीन हीट वेव जरूर देखा। मरीन हीट वेव में होता यह है कि पानी का टेम्परेचर कुछ समय के लिए बढ़ जाता है, बहुत नुकसान होता है इसका, बहुत सारा जो फ्लोरा है, फौना है, वो उससे प्रभावित होता है। कोरल्स वगैरह डिग्रेड, ब्लीच करना शुरू कर देते हैं, कई सारे जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं वो मर जाते हैं अगर टेम्परेचर वाटर का बढ़ जाए तो। सी लेवल राइज की बात करें तो लगातार सी लेवल राइज हो रहा है आइस शील्ड की मेल्टिंग की वजह से। अब ये तो ओवरऑल बात हो गई, India की बात करते हैं। उन्नीस सौ चौरानवे के बाद India ने वेटेस्ट मानसून फेस किया, 9% सरप्लस रेनफॉल हुआ, जिससे सीवियर फ्लड्स और लैंडस्लाइड्स India में आई। साइक्लोन अम्फान ने कोलकाता को हिट किया मई 2020 में। ये कॉस्टलीएस्ट ट्रॉपिकल साइक्लोन रहा जो नॉर्थ इंडियन ओशियन रीजन को हिट करता है। लगभग इससे 14 बिलियन यूएस डॉलर का लॉस हुआ है। अब ये सब क्लाइमेट चेंज की वजह से ही हो रहा है, जो एनोमली हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, 1950 में डब्ल्यूएमओ कन्वेंशन के तहत बनाया गया था। डब्ल्यूएमओ के पहले एक बॉडी हुआ करती थी, नाम था इंटरनेशनल मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। इसे 1873 के वियना इंटरनेशनल मेट्रोलॉजिकल कांग्रेस के बाद बनाया गया था। बाद में उसी का नाम बदल के डब्ल्यूएमओ रख दिया गया। 193 मेंबर स्टेट्स और टेरिटरीज इसका हिस्सा है, India भी इसका मेंबर है। सिग्निफिकेंस ये है कि यूनाइटेड नेशंस की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। आर्टिकल ग्लो लिटर पार्टनरशिप प्रोजेक्ट के बारे में है, यानी कि ग्लोबल लिटर पार्टनरशिप प्रोजेक्ट। लगभग दुनिया की 30 कंट्रीज एक साथ आ रही हैं, जहां पर वो आपस में एक पार्टनरशिप क्रिएट करेंगे मरीन प्लास्टिक लिटर को टैकल करने के लिए, समंदर में जो कचरा फेंका जाता है उसे हैंडल करने के लिए। देखिए, समंदर में बहुत सारा कचरा हमारे द्वारा फेंका जाता है। देखिए, इस समंदर को हमने कितना खूबसूरत बना दिया है कचरा फेंक कर। अब आप बताइए कि क्या ये जो कछुआ है वो इस गिलास से पानी पीने वाला है? ये गिलास समंदर में कर क्या रहा है? और ये टूथब्रश किसका है? कुल मिलाकर मजाक चल रहा है, कहीं भी कुछ भी फेंक दिया। और ये व्यक्ति भी कम कलाकार नहीं है, शाइन बोर्ड लेकर गए हैं टूथब्रश ढूंढने के लिए समंदर में। खैर, मुद्दे की बात यह है कि इस कचरे को कम तो करना पड़ेगा, नहीं तो हमारा जो मरीन Environment है, मरीन बायोडाइवर्सिटी है, वो खतरे में पड़ेगी। ये इनिशिएटिव, ये जो पार्टनरशिप प्रोजेक्ट है, ये लॉन्च किसने किया है?
आईएमओ और एफएओ ने मिलकर लॉन्च किया है। आईएमओ मतलब इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन और एफएओ मतलब food and agriculture organisation of United Nations. Government of Norway जो है वो इनिशियल फंडिंग कर रही है, बाद में बाकी के जो पार्टनर्स हैं वो भी फंडिंग करेंगे ताकि हम दुनिया भर में इस कचरे को कम कर सकें। ठीक है, काम क्या किया जाएगा इसमें? फर्स्ट ऑफ ऑल तो दुनिया भर में बहुत सारे शिप्स हैं जो एक जगह से दूसरी जगह सामान लेकर जाते हैं, समटाइम्स लोगों को भी। फिशिंग सेक्टर में बहुत सारे शिप्स वर्क कर रहे हैं, जहाज या छोटी जो नावें हैं वो काम कर रही हैं। उन सबको इस तरीके से मदद करनी है हमें ताकि वो लो प्लास्टिक का इस्तेमाल करें, प्लास्टिक का इस्तेमाल ना हो। इस गोल को अचीव करने के लिए जो कंट्रीज हैं उन्हें हेल्प की जाएगी कि वो बेस्ट प्रैक्टिसेस ऑप्ट करें, प्रिवेंशन, रिडक्शन और कंट्रोल करें मरीन प्लास्टिक लिटर का अपने अपने सेक्टर्स में, स्पेशली ट्रांसपोर्ट और फिशिंग सेक्टर में। तीस देश पार्टिसिपेट करने वाले हैं इंक्लूडिंग India. सिग्निफिकेंस की बात यह है कि जो एक मार्पोल कन्वेंशन है उसमें जो भी गाइडलाइंस दी गई हैं उनके साथ कंप्लायंस को प्रमोट किया जाएगा। मार्पोल कन्वेंशन क्या है अभी समझेंगे। At the same time sustainable development goal, goal number 14 में ये कहा गया है कि हम मरीन इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करेंगे। अब ऐसे तो प्रोटेक्ट नहीं होगा जैसे अभी मैंने आपको दिखाया, कचरा हमें कम करना पड़ेगा, उसके लिए देशों को एक साथ मिलकर तो आना पड़ेगा। मार्पोल की बात करें तो international convention for prevention of pollution from ships, इनका एक मेन ऑब्जेक्टिव ये है, ये एक इंटरनेशनल कन्वेंशन है, मरीन एनवायरनमेंट को पोल्यूशन से हमें बचाना है। एट द सेम टाइम जो एक्सीडेंटल कॉज की वजह से पोल्यूशन हो जाता है, ऑयल स्पिल हो गया, केमिकल स्पिल हो गया, हमें उससे भी मरीन एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना है। 2 नवंबर 1973 को इसे अडॉप्ट किया गया था आईएमओ के द्वारा, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। मार्पोल कन्वेंशन का सिग्नेटरी India है। इसमें देखिए टोटल 6 टेक्निकल एनेक्सेस हैं जहां पर अलग-अलग फील्ड में पोल्यूशन को रोकने की बात की गई है। लाइक एनेक्स 1 में ऑयल पोल्यूशन की बात की गई है, एनेक्स 2 में जो नॉक्सियस लिक्विड सब्सटेंस होते हैं, कुल मिला के आप सामान्य भाषा में केमिकल कह लीजिए, उसको भी ट्रांसपोर्ट किया जाता है तो उसके स्पिल का भी खतरा रहता है। हार्मफुल जो सब्सटेंस सी में पैकेज फॉर्म में कैरी किए जा रहे हैं एनेक्स, एनेक्स 3 में। एनेक्स 4 में शिप से जो सेवेज निकलता है, एनेक्स 5 में शिप से जो गार्बेज निकलता है और एनेक्स 6 में जो शिप से एयर पोल्यूशन होता है, उन सभी को रोकने की बात की गई है। आईएमओ की बात करें तो स्पेशलाइज्ड एजेंसी है यूएन की, 1948 में बनाई गई थी। सेफ्टी और सिक्योरिटी की बात करते हैं इंटरनेशनल शिपिंग की, at the same time ship से जो पोल्यूशन निकलता है उसके प्रिवेंशन की भी बात करते हैं। हेडक्वार्टर यूनाइटेड किंगडम के लंदन में है। हमारा next article Chandler good government index के बारे में है। यहां पर बात गवर्नमेंट की की जा रही है, ध्यान दीजिएगा। India को भी फोर्टी नाइन्थ रैंक पर रखा गया है इस इंडेक्स में। चांडलर इंस्टीट्यूट ऑफ Governance जो कि एक प्राइवेट नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, कहां पर है? सिंगापुर में है। वो इस रैंकिंग को रिलीज करते हैं। 104 देशों को क्लासिफाई किया जाता है अलग-अलग कैटेगरीज में उनकी गवर्नमेंट कैपेबिलिटीज के बेसिस पर। 50 ओपन डेटा पॉइंट्स होते हैं जिनके बेसिस पर इवैल्यूएशन किया जाता है।
एक ब्रॉड क्लासिफिकेशन की बात करें तो सात पिलर्स होते हैं जिनमें ये पूरा इवैल्यूएशन होता है। Leadership and foresight, robust law and policy, strong institutions, financial stewardship यानी कि फाइनेंशियल आपका एडमिनिस्ट्रेशन कैसा है, अट्रैक्टिव मार्केट प्लेस, आपका देश कितना ज़्यादा अट्रैक्टिव है इन्वेस्टमेंट के लिए, ग्लोबल इन्फ्लुएंस और रेपुटेशन कैसी है, और देश दूसरे देशों की मदद कितना करता है। इन सभी पैरामीटर्स को आधार बनाकर इवैल्यूएशन किया जाता है। ऑब्जेक्टिव बिल्कुल सिंपल है, अगर आप रैंकिंग देंगे और बताएंगे कि नहीं आपके यहाँ जो गवर्नमेंट अच्छी तरीके से वर्क नहीं कर पा रही है, तो फिर लोग इंसेंटिवाइज होंगे कि हाँ जो कंट्रीज हैं वो और अच्छी तरीके से अपना गवर्नमेंट देखें। एट द सेम टाइम ये एडवाइजरी वर्क भी करते हैं, रिसर्च एंड ट्रेनिंग पे भी वर्क करते हैं। ये जो टूल्स एंड फ्रेमवर्क्स हैं वो भी शेयर करते हैं कंट्रीज के साथ कि अगर आपके यहाँ का गवर्नमेंट मैकेनिज्म अच्छा नहीं है तो आप उसे कैसे अच्छा कर सकते हैं, एडवाइस वगैरह भी दे देते हैं, तो बढ़िया बात है। यहाँ पर अब हम बात करते हैं 2021 के इंडेक्स में क्या निकल के आया। 10 जो टॉप 10 कंट्रीज हैं उसमें से 7 तो यूरोप की ही हैं, बाकी की 3 कंट्रीज जो टॉप 10 में अलग-अलग रीजन को रिप्रेजेंट कर रही हैं, एशिया से सिंगापुर, ओशिनिया से न्यूजीलैंड और अमेरिका से कनाडा। 10 की दसों कंट्रीज जो हैं वो हाई इनकम कंट्रीज हैं जिन्हें वर्ल्ड बैंक ने डिफाइन किया है। India का परफॉर्मेंस फोर्टी नाइन्थ रहा है, बहुत अच्छा तो नहीं कह सकते बट ठीक है, India कोशिश अच्छी कर रहा है।
हमारा अगला आर्टिकल है क्लाइमेट रेजिलिएंट ग्रेन्स के बारे में। रिसेंटली एक रेजोल्यूशन जिसको India की तरफ से स्पॉन्सर किया गया था उसको यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने एक्सेप्ट कर लिया है, अप्रूव कर दिया है। और ये रेजोल्यूशन क्या था कि 2023 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स के तौर पे सेलिब्रेट किया जाए, उसको डिक्लेयर कर दिया गया है। 2018 में इसी तरीके की चीज़ India में हुई थी, ये चीज़ प्रपोज किया गया था और 2018 में हमने ईयर ऑफ मिलेट्स को सेलिब्रेट किया था India में और इसी चीज़ को पुश किया गया कहाँ पर, यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली में। ये डिक्लेरेशन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर बात करी जा रही है कि क्लाइमेट रेजिलिएंट ग्रेन्स जिसमें पर्टिकुलरली मिलेट्स आते हैं उनके प्रति अवेयरनेस बढ़ाई जाए, साथ ही साथ उनके जो न्यूट्रिशनल वैल्यू है और हेल्थ बेनिफिट्स हैं इनको देखते हुए हमें पॉलिसीज़ बनाने की ज़रूरत है जिससे इनको कल्टिवेट करा जा सके और जो एडवर्स क्लाइमेटिक चेंज हो रहे हैं उनमें कहीं ना कहीं इनकी ग्रोथ जो है वो आपकी जो फूड सिक्योरिटी और फूड स्कैर्सिटी के जो इश्यूज हैं उनको बैलेंस आउट कर सके। यहाँ पर क्लासिफिकेशन समझे, मिलेट्स जो हैं वो क्लासीफाई होते हैं मेजर और माइनर मिलेट्स में। मेजर में आपका ज्वार, बाजरा और रागी आ जाते हैं जिनके अंग्रेजी के भी नाम लिखे हैं, और माइनर में आपके फॉक्सटेल, लिटिल कुडू, प्रोसो और ये बार्नयार्ड मिलेट आ जाते हैं। इसके अलावा सूडो मिलेट्स भी हैं। सूडो मतलब सो कॉल्ड मिलेट्स, सूडो मतलब होता है नकली, जैसे सूडोपोडिया आपने सुना होगा जो आर्टिफिशियल हैंड बना लेता है अमीबा, उसी तरीके से ये सीडो वहां से शब्द आता है। इसमें जैसे राजगिरा हो गया, बकवेदर है जिसको कुट्टू कहते हैं, इस तरीके के मिलेट्स आ जाते हैं।
India के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो 48% जो ग्लोबल मार्केट है, मतलब सीधा-सीधा पहले तो ये बात याद रखें कि India is the largest producer. ऐसे सवाल आ जाते हैं, 2019 में ऐसा सवाल आ गया था कि लार्जेस्ट एक्सपोर्टर ऑफ राइस कौन है और उसका आंसर India था। तो ये याद रखना, India is the largest producer of millets 41%। साथ में ये भी लिखा है कि भाई कितना प्रोड्यूस करते हैं, तो 11.5 मिलियन टन्स 2020 में इन्होंने प्रोड्यूस किया था। बात करें 2017-18 की तो महाराष्ट्र, कर्नाटक और राजस्थान, ये तीन ज़रूरी जगहें हैं, इंपॉर्टेंट जगहें जो आपको याद रखनी है जहाँ पर मिलेट्स पैदा होते हैं। ये जो है मेजरली जो सारे हमने मेजर मिलेट्स की बात की थी पीछे, वो सारे जो है वो खरीफ सीजन में होते हैं, मतलब जुलाई से अक्टूबर के बीच में होने वाले हैं। ये सारी चीज़ें हमने मिलेट्स के बारे में जानकारी ले ली। ज़रा से बेनिफिट्स और देखें तो हेल्थ बेनिफिट्स क्या क्या है। पहली बात तो ये है कि फाइबर्स, मिनरल्स और विटामिन्स में रिच है, ग्लूटेन फ्री है। ग्लूटेन एक टाइप का होता है जो डायबिटीज़ में काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है, जैसे आटा होता है उसमें ग्लूटेन होता है, तो उन सबसे फ्री होता है ये मिलेट्स। साथ में एंटी कार्सिनोजेनिक है, मतलब ये कैंसर कॉजिंग चीज़ें जो होती है उनको कार्सिनोजेनिक कहते हैं और एंटी कार्सिनोजेनिक है ये। साथ में सूजन वगैरह होती है, डाइजेशन इश्यूज होते हैं, तब भी आप ये खा सकते हैं। इकोलॉजिकल बेनिफिट्स क्या है कि कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन जो है वो कम होती है इन कंपैरिजन टू पैडी या दूसरे जो क्रॉप्स आप उगाते हैं उन चीज़ों से। पानी कम चाहिए इसको, लेस वाटर इंटेंसिव है। इसकी मतलब यह है कि जो सूखाग्रस्त इलाके हैं, जो रेन फेड एरियाज हैं, अगर वहाँ पर पानी अच्छा नहीं हो रहा है तब भी आप इसको एज ऑप्शन कंसिडर कर सकते हैं। ड्रॉट टॉलरेंट है, अगर पानी नहीं भी मिलता तब भी ये जो फसल है ये उग के तैयार हो जाएगी। थोड़ा ये इंपॉर्टेंट है कि रेनफॉल कितनी चाहिए, साढ़े तीन सौ एम एम के आसपास भी रेनफॉल होती है, उससे कम भी होगी तो भी चल जाएगा। और इनकी साइकिल भी छोटी होती है उगने की। जनरली जो साइकिल होती है आप देखेंगे तीन चार महीने की साइकिल होती है पूरा उगने तक की, लेकिन यहाँ पर जो साइकिल है ये आपकी सत्तर से सौ दिन के आसपास है। लो फर्टाइल सॉइल में भी ये ग्रो कर सकता है, मतलब पानी भी कम चाहिए, फर्टिलिटी भी कम चाहिए, मतलब अटेंशन भी कम चाहिए, और साथ में ग्रो बहुत जल्दी हो जाते हैं। इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखें तो फेमन रिजर्व्स के तौर पे आप देख सकते हैं, जहाँ पर खाने के लिए खाने नहीं है, खाने के लाले पड़े हैं, वहाँ पर ये व्यवस्था अच्छी बनाई जा सकती है। इन्वेस्टमेंट भी बहुत कम है और साथ ही साथ आप देखें इसके प्रति जो अवेयरनेस बढ़ रही है उसकी वजह से इसका एक्सपोर्ट भी बढ़ गया है। अब इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए गवर्नमेंट ने क्या स्टेप्स उठाए हैं इसकी बात करें। सबसे पहले तो एक इनिशिएटिव लिया गया है न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी के लिए, किस चीज़ से? मिलेट्स का प्रमोशन करके। मिलेट्स का प्रमोशन करेंगे और 2011-12 में इसको लॉन्च किया गया था ताकि आप मिलेट्स को प्रमोट करें। साथ में राष्ट्रीय कृषि विकास योजना का भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसके अलावा जो हमारी मिड डे मील्स की स्कीम चलती है उसमें भी इंटीग्रेट करा जा रहा है, मिलेट्स का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करा जा रहा है। और भी एग्रीकल्चर में क्रॉप रोटेशन, क्रॉप बेस्ड जो सिस्टम्स होते हैं उनमें भी बात करी जा रही है कि कैसे हम मिलेट्स को ग्रो कर सकते हैं और मिलेट्स को उगाने का जो प्रोसेस है उसको और ज़्यादा हम पुश कर सकते हैं और ज़्यादा उसको बढ़ा सकते हैं।
गवर्नमेंट ने इसके साथ एमएसपी भी बढ़ाने की बात करी, जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है उसको भी कंटिन्यूसली बढ़ाती जा रही है गवर्नमेंट, ताकि जो फार्मर्स हैं जनरली क्या करते हैं वो ग्राउंड वाटर को एक्सट्रैक्ट करके कॉटन उगाएंगे या शुगर केन वगैरह उगाते हैं या फिर ऐसी चीज़ें उगाते हैं जिस पे गवर्नमेंट एमएसपी देती है। तो गवर्नमेंट इस पे भी एमएसपी रेगुलर बेसिस पे, कंटिन्यूस बेसिस पे बढ़ा रहे हैं ताकि लोग इसकी तरफ शिफ्ट हों और बाजरा, ज्वार और रागी जैसे मिलेट्स को भी ग्रो करें, स्पेशली उन एरियाज़ में जहाँ पर पानी की कमी होती है, जो ड्रॉट प्रोन एरियाज़ हैं, सूखाग्रस्त इलाके हैं। और इसी वजह से जो मैंने आपको बताया भी था कि 2018 में नेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स घोषित किया था, ये भी सवाल आ चुका है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। दूसरा हमारा आर्टिकल है सी इकोसिस्टम अकाउंटिंग से संबंधित। सी का मतलब है system of environmental economic accounting. अब इसमें सीधी सीधी बात आपको ये समझने की ज़रूरत है, आपसे अगर ये पूछा जाएगा तो जो एनवायरनमेंट है उसका इकोनॉमिक कॉस्ट क्या है उसको अकाउंट करने की बात यहाँ पर करी जा रही है। वो सारी चीज़ें एक फ्रेमवर्क तैयार करा जाएगा, ये पूरा जो सी ई ए है इसको इंटीग्रेट करा जाएगा और एक प्रॉपर फ्रेमवर्क तैयार करा जाएगा जहाँ पर डेटा होगा आपका बायोफिजिक फिजिकल डेटा, इकोसिस्टम की जो सर्विसेज है उनका क्या कॉस्ट होना चाहिए उसकी अकाउंटिंग होगी और उसी हिसाब से बैलेंस करा जाएगा। और इकोसिस्टम के जो एसेट्स हैं जैसे वाटर है, एयर है, ये एसेट्स हैं। और कोरोना के बाद तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से एसेट्स बन जाते हैं एयर और वाटर। साफ पानी, साफ हवा बहुत बड़े एसेट्स हैं, लेकिन हम कभी भी इनकी जो वैल्यू है, जो इकोनॉमिक वैल्यू उसको कंसिडर नहीं करते थे। लेकिन ये जो नया सिस्टम है इससे आप इन चीज़ों को भी कंसिडर कर पाएंगे। जैसे यहाँ पर जो नेचुरल इनपुट्स हैं, पानी है, ज़मीन है, मिट्टी है, इन सारी चीज़ों से आप इकोनॉमिक यूनिट्स प्रोड्यूस करते हैं, एक्टिविटीज़ करेंगे, तमाम इंस्ट्रूमेंट्स प्रोड्यूस किए जाते हैं। साथ में आप जो चिमनी वगैरह है उससे हम जो धुआं वगैरह निकलता है, रेसिड्यूज होते हैं, जो वेस्ट निकलता है, चाहे वो प्लास्टिक वेस्ट हो, केमिकल वेस्ट हो, ये सारी चीज़ें भी एनवायरनमेंट में जाके मिल जाती हैं। तो इन सारी चीज़ों को कंसिडर करने की ज़रूरत है। पानी, हवा, इन सब का जो पैसा है, इन सब की जो इकोनॉमिक वैल्यू है, इसके लिए इकोसिस्टम अकाउंटिंग लाया गया है। ये जो इकोसिस्टम अकाउंटिंग है इसका मतलब ये होता है कि जो इकोसिस्टम से आपको चीज़ें मिल रही हैं उसको इंटीग्रेट कर देना है आपको ह्यूमन एक्टिविटीज़ से। जो भी ह्यूमन एक्टिविटीज़ हो रही हैं और जो भी इकोसिस्टम से आपको चीज़ें मिल रही हैं, जो भी मेजर्स ऑफ इकोसिस्टम है, उन दोनों को आप इंटीग्रेट कर देंगे तो वो आपका इकोसिस्टम अकाउंटिंग में आ जाते हैं। ये चीज़ अडॉप्ट करी गई थी statistical standard by the United Nations, जो उनकी यूएन स्टैटिस्टिकल कमीशन है उनके द्वारा ये एक्सेप्ट करा गया है और धीरे-धीरे सारे नेशंस जो हैं इस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हैं और वो भी इकोसिस्टम के अकाउंटिंग करना चालू कर रहे हैं। जैसे इकोसिस्टम में पांच कोर अकाउंट्स हैं, पांच में सबसे पहला आएगा एक्सटेंट ऑफ इकोसिस्टम। मान के चले कोई वेटलैंड है, कोई फॉरेस्ट है, तो वो उसका एरिया कितना है, उसका एक्सटेंट क्या है, उसको मेजर कर लिया जाएगा। फिर आएगा कंडीशन कि भाई वेटलैंड है या फॉरेस्ट है या फिर ग्रासलैंड है, किसी भी तरीके की जो आपका इकोसिस्टम है उसका कंडीशन कैसा है, कंडीशन अच्छा है ख़राब है, उस हिसाब से आपको पता चल जाएगा।
फिर आएगी बात कि जो सर्विस फ्लो अकाउंट है कि सर्विस कैसी मिल रही है उससे आपको, मतलब सही मायने में देखें तो वो जो सर्विसेज हैं वो हाउस होल्ड के द्वारा यूज़ करी जा रही हैं, गवर्नमेंट के द्वारा, किसके द्वारा यूज़ करी जा रही हैं। फिर मॉनेटरी जो एसेट्स होते हैं उनकी अकाउंटिंग करी जाएगी, जिसमें आप देखेंगे कि एडिशन या रिडक्शन कितना हो रहा है। जो एक स्टॉक है, मान के चलिए दस रुपये की हवा है, तो उसमें रिडक्शन किस तरीके से आ रहा है, वो आठ की हो रही, छः की हो रही या फिर बारह की हो रही। इसके साथ में थीमेटिक अकाउंटिंग भी होगी, जिसमें एक पर्टिकुलर थीम पे जो पॉलिसी रेलेवेंस है उसको देखा जाएगा, उसको स्टडी करा जाएगा। अब इंपॉर्टेंट टर्म्स और डेफिनेशन जो इससे संबंधित है इसके बारे में हम बात करें तो world stock of natural assets ये इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं, जो जियोलॉजिकल रिसोर्सेज हैं, सॉइल है, एयर, वाटर और जो भी लिविंग थिंग्स हैं जो जुड़ी हुई हैं इकोसिस्टम से, वो सारी चीज़ें आ जाती हैं। इकोसिस्टम सर्विसेज जो हैं वो नेचुरल कैपिटल के फॉर्म में देखने की ज़रूरत है, जिससे ह्यूमन जो है बहुत सारी सर्विसेज को ड्राइव करता है। जैसे मान के चलिए आप ऑक्सीजन का सिलेंडर खरीदने जाएंगे तो 75 लीटर्स का जो सिलेंडर है वो लगभग छः हज़ार रुपये का आता है अमेजोन पे। और वही चीज़ आप देखेंगे हर दिन में हम दस हज़ार लीटर के आसपास ऑक्सीजन को ब्रीद इन ब्रीद आउट कर देते हैं, लेकिन हमें उसका पैसा देना पड़ता है शून्य, जीरो। और यहाँ पर 75 लीटर्स के लिए 6000 है। तो इससे हमें समझ में आता है कि इकोसिस्टम हमें बहुत सारी फैसिलिटीज़ देता है जो नेचुरल कैपिटल के तौर पे देखी जानी चाहिए, और इसी वजह से ह्यूमन लाइफ पॉसिबल है। ज़रूरी यहाँ पे ये हो जाता है कि हम उसको क्वांटिफाई करें और जो कंट्रीब्यूशन है इकोसिस्टम का उसकी हम वैल्यू को पहचानें। इससे क्या होगा, अगर कोई भी पर्टिकुलर कंट्री ओवर एक्सप्लॉयटेशन कर रही है तो उस चीज़ को प्रिवेंट करा जा सकता है। किसी जगह प्रोटेक्शन की ज़रूरत है इकोसिस्टम को, रेस्टोरेशन की ज़रूरत है, तो वो चीज़ भी करी जा सकती है, क्योंकि उनको पता चलेगा कि वो इकोसिस्टम को डिटेरिएट कर रहे हैं। अब बात करें हम नेचुरल, ये जो कैपिटल अकाउंटिंग होती है इसमें इकोनॉमी, इकोलॉजी और हमारे एनवायरनमेंट तीनों को लिंक कर दिया जाएगा, तीनों को इंटीग्रेट करके इसके ऊपर स्टडी करी जाएगी। क्या-क्या देखना है यहाँ पर आपको, फिजिकल वैल्यू भी देखनी है और मॉनेटरी वैल्यू भी देखनी है, मतलब मुद्रा कितने पैसे का ये पर्टिकुलर चीज़ आएगी, उस तरीके से, उस परसेप्शन से, उस एंगल से आपको देखना पड़ेगा। इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपके लिए जो प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से बात है वो ये है कि कौन-कौन सी मिनिस्ट्रीज इस चीज़ में इन्वॉल्व है। तो सबसे पहले तो स्टैटिस्टिकल काम है तो ministry of statistics and programme implementation MoSPI. इसके साथ में एक और इंस्टीट्यूशन है natural capital accounting and valuation of ecosystem services NCAVES. ये दोनों जो है इनका काम है कि जो थ्योरी और प्रैक्टिस है इकोसिस्टम अकाउंटिंग की, इसको India में इंप्लीमेंट करना। जो भी डेटा है लोकल लेवल पे, रीजनल और नेशनल लेवल पे, इन सब चीज़ों को कलेक्ट करना है। प्रोजेक्ट के फंड जो आ रहा है वो यूरोपियन यूनियन जो है वो फंड कर रही है, और जॉइंट इंप्लीमेंटेशन इसका हो रहा है यूनाइटेड नेशंस स्टैटिस्टिक्स डिवीजन से, यूनाइटेड नेशंस Environment प्रोग्राम से और secretariat of convention of biodiversity. ये सीबीडी बहुत इंपॉर्टेंट है।
तो इनके द्वारा ये सारी चीज़ें करी जा रही हैं, इम्प्लीमेंटेशन करा जा रहा है। India में एनकेव्स इस काम को, इस प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करने का काम कर रहा है। और भी मिनिस्ट्रीज हैं जिसका नाम आप याद रखें यहाँ पर, ministry of environment and forest, ministry of environment forest and climate change, साथ में नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर भी यहाँ पर काम कर रहा है इम्प्लीमेंटेशन के लिए।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.